गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज के इस वीडियो में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे जो कि आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके, इसके हम आंसर के साथ देखेंगे। तो जो मैं क्वेश्चन आपको कराऊंगी, एक बार क्वेश्चन आपको पढ़ना है। अगर आपको इसका आंसर आता है तो वीडियो को स्टॉप करके आपको अपनी नोटबुक में लिखना है उसका आंसर, एंड जो मैं आंसर दिखाऊंगी फिर उस आंसर के साथ अपना मैच करना है। अगर आपका सही हुआ तो वेल एंड गुड, आपको, आप बहुत अच्छे से तैयार हैं। एंड बट अगर आपका गलत हुआ या आपने कुछ पॉइंट्स नहीं लिखे तो आपको प्रैक्टिस करनी है। तो फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन जो है वो आपके पार्ट से नहीं है, आपके सिलेबस से नहीं है। थर्ड क्वेश्चन है, लखनवी अंदाज पाठ के लेखक ने सेकेंड क्लास के डिब्बे की टिकट क्यों लिया, यानी इसमें लेखक ने सेकेंड क्लास की डिब्बे, डिब्बे, डिब्बे की टिकट क्यों ली, तो आपको बताना है। लेखक ने सेकेंड क्लास का टिकट इसलिए खरीदा क्योंकि लेखक आरामदायक और सुकून से यात्रा करना चाहते थे। उसे यात्रा के दौरान एकांत चाहिए था ना, यानी अकेलापन चाहिए था। और सेकेंड क्लास का किराया जो है वो अधिक होने के कारण वहाँ पर भीड़ कम होती है, यानी सेकेंड क्लास में किराया ज़्यादा होता है तभी तो वो अकेला रहेंगे, वरना तो अगर जनरल होगी तो भीड़ भाड़ रहेगी, तो भीड़ कम हो, मतलब किराया ज़्यादा होता है ना तो भीड़ कम होती है। अगर हम इसे कहें तो किराया जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है भीड़ से, किराया ज़्यादा भीड़ कम। ऐसे आप कहेंगे यहाँ पे मैथ्स मैंने जोड़ दी, साइंस जोड़ दी। तो केवल प्रबुद्ध और अमीर वर्ग के लोग ही उस दर्जे में यात्रा करते थे, इसलिए लेखक ने सोचा कि आराम से खिड़की के पास बैठकर प्राकृतिक दृश्यों को देखते हुए यात्रा संपन्न करेगा। इस कारण लेखक ने सेकंड क्लास का टिकट खरीदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इच्छा होते हुए भी लेखक और नवाब साहब दोनों की खीरा ना खाने के कारण लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर लिखिए। यानी दोनों की इच्छा थी पर दोनों ने ही खा नहीं खाया, क्यों नहीं खाया वो आपको बताना है। तो आप यहाँ से लिखेंगे, नवाब साहब जो है वो दिखाना चाहते थे कि खीरा गरीबों का फल है और उसे खाना नवाबों की शान के खिलाफ है, इसलिए इच्छा होने पे भी नवाब साहब ने खीरे को काट कर भी खा नहीं खाया तथा अपनी खींच मिटाने के लिए बहाना बना दिया कि खीरा उनके पेट के लिए ठीक नहीं है। वहीं लेखक ने क्या किया, नवाब साहब के खीरे यानी खीरा देने पर खीरा खाने को आग्रह के लिए नकार दिया। आप भी नकार देंगे, यानी अगर आपसे कोई पूछेगा कुछ ये ले लो, तो कुछ होते ना कि हाँ सिंसियर होते हैं कि आपको पता होता है कि हाँ मना, स्टार्टिंग में अगर मन भी करता हो ना आपका, पर आप मना करते हैं, क्योंकि लेखक नवाब साहब का व्यवहार पसंद नहीं आया। जब लेखक डिब्बे में दाखिल हुआ तो नवाब साहब ने लेखक से बात करने की कोई रुचि नहीं दिखाई और बात का कोई उत्तर भी नहीं दिया। इसी कारण लेखक के आत्मसम्मान को ठेस पहुंची। जब बाद में लेखक न नवाब लेखक जो है नवाब साहब ने लेखक से खीरे खाने का आग्रह किया तो लेखक ने अपने आत्मसम्मान को बचाने के लिए मुंह में पानी आने के बावजूद खीरा खाने के आग्रह को नकार दिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, नवाबी नस्ल से आप क्या समझते हैं, लखनवी अंदाज पाठ के संदर्भ में लिखिए। तो आप लिखेंगे, लखनऊ के नवाबों और रईसों के बारे में लेखक की धारणा व्यंग्यपूर्वक और नकारात्मक थी। वह उनकी जीवन शैली की कृत्रिमता को दिखावे को पसंद नहीं करते थे। उन्होंने आरंभ में ही डिब्बे में बैठे सज्जन को नवाबी नस्ल का सफ़ेदपोश कहा है। वास्तव में लेखक के मन में नवाब की नवाबी शान की ग्रंथि बैठी, इसलिए उन्हें नवाब की हर चीज़ रईसी का व्यंग नज़र आ रहा था। यानी स्टार्टिंग में उन्हें लग गया तो उन्हें अब एंड में भी हर चीज़ लगी रही थी। दूसरा प्रश्न है, लेखक को देखकर नवाब साहब असहज क्यों हो गए, लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर लिखिए। तो लेखक को देखकर नवाब साहब असहज हो गए क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि कोई आम आदमी सेकंड क्लास के डिब्बे में यात्रा करते हुए उन्हें देखे। उसके अलावा उन्होंने खीरा खरीद कर रखा हुआ था, जैसे वो सामान्य लोगों द्वारा खाया जाने वाला फल समझते थे, अतः उन्हें ये गवारा नहीं था कि कोई उन्हें खीरा खाता हुआ भी देखे। इन्हीं विचारों के कारण वह लेखक को देखकर असहज हो गए। नेक्स्ट यहाँ पे हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे। यहाँ पे हर क्वेश्चन आपका दो मार्क्स का है। बालगोबिन भगत के गीतों का खेतों में काम करते हुए और आते जाते नर नारियों के पर क्या प्रभाव पड़ता था? तो वो गीत गाते थे तो क्या प्रभाव पड़ता था? बालगोबिन भगत के गीतों का खेतों में काम करते हुए आते जाते नर नारियों पर गीतात्मक प्रभाव पड़ता था। मेड़ पर खड़ी औरतों के होठ कांप उठते थे, गुनगुनाने लगती थी, रोपनी करने वाली उंगलियां एक अजीब क्रम से चलने लगती थी, यानी थोड़ा हलचल होने लगती थी। यही बाल गोविंद भगत के संगीत का जादू भी है। दूसरा प्रश्न है, लखनवी अंदाज रचना में नवाब साहब की सनक को आप कहाँ तक उचित ठहराएंगे? तो हम उसे अनुचित ही ठहराएंगे, वैसे मेरी तरफ से तो अनुचित है। तो लखना लखनवी अंदाज रचना में नवाब साहब की सनक जो है वो सकारात्मक कही जा सकती है। यहाँ पे सकारात्मक दे रखा है क्योंकि ज़्यादातर कहा जाता है ना कि आपको आंसर हमेशा सकारात्मक पहलू में ही देना चाहिए। तो सनक चाहे अंदाज की हो या बलिदान की, उसको किस रूप से लेते हैं ये ज़रूरी है। देशभक्ति रखने वाला देशभक्त, संत महात्माओं, भक्ति और परोपकार की सनक, महापुरुषों की नव निर्माण की सनक सकारात्मक है। जो नवाब साहब की सनक सकारात्मक है, यानी तो नवाब साहब की सनक भी हम सकारात्मक ही लेंगे, अर्थात उचित है, हम ये लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कहानी ये भी पाठ के आधार पर लेखिका के पिताजी के सकारात्मक और नकारात्मक गुणों का उल्लेख कीजिए। तो आप ये लिख सकते हैं, कहानी के आधार पर लेखिका के पिताजी के नकारात्मक और सकारात्मक गुण थे। सबसे पहले हम इसके नकारात्मक गुण लिखेंगे। थोड़ा आपको ब्लर होगा बट मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ, तो आप इन्हें क्लियर कर लेंगे। दोनों बच्चे में रंग के आधार पर भेदभाव करना, मन्नू को हीन भावना से देखना, मन्नू के प्रति शक की भावना रखना और लेखिका के प्रति संवेद संवेदनहीनता, ये नकारात्मक पहलू थे। सकारात्मक पहलू ये थे उनके कि लेखिका के पिता लेखिका को स्वतंत्र आंदोलन में रुचि, देश समाज के प्रति जागरूक करना चाहते थे, स्त्री शिक्षा का प्रोत्साहन देते थे, बच्चों में आर्थिक परेशानियां नहीं बांटते थे। तो यहाँ पे ये दो पहलू हमने लिख लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिस्मिल्लाह खान की तुलना कस्तूरी मृग से क्यों की गई है? अब आपको ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे आपको ये आंसर भी ध्यान में रखना है। बस जो बिस्मिल्लाह की तुलना जो है वो कस्तूरी मृग से इसलिए की गई है क्योंकि दोनों के गुण समान हैं। जिस प्रकार जो कस्तूरी मृग है वो भीतर ही कस्तूरी की गंध होती है और वह उसकी तलाश में भटकता रहता है, उसी प्रकार जो बिस्मिल्लाह खान है सुरों के सच्चे ज्ञाता होते हुए ईश्वर के सच्चे सुर की प्रार्थना करते रहते हैं। यानी वो सुरों के ज्ञाता हैं तब भी वो ईश्वर से सच्चे सुरों की प्रार्थना करते रहते हैं। वैसे ही जो कस्तूरी मृग होता है उसके अंदर ही गंध होती है, पर वो पूरी पूरी हर जगह गंध की तलाश में भटकता रहता है। नेक्स्ट हम दो नंबर वाले फिर से क्वेश्चन करते हैं। अट नहीं रही है कविता में उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो के आलोक में बताइए कि फाल्गुन के लोगों के मान को किस तरह प्रभावित करता है। तो आप लिखिए, फाल्गुन महीने में प्राकृतिक सौंदर्य जो होता है वो चरम पर होता है, चरम सीमा पर होता है और जन मन उससे प्रभावित होता है। फाल्गुन की सुगंधित हवा के रूप में जन जन अंदर बाहर सुवासित हो उठता है। इसके वातावरण अत्यंत सुहावना तथा मादक बन जाता है कि जन जन पक्षी की तरह पंख फैलाकर उड़ने के लिए व्याकुलता नजर आती है और मन में खुशी तथा प्रसन्नता से भर उठता है। दूसरा प्रश्न है, शिशु के धूल धूसरित देख शरीर को देखकर कवि नागार्जुन ने क्या कल्पना करी? तो ऐसी तो कोई हमारी कविता आ, आ, एक बार हम देख लेते हैं कौन सी कविता की बात हो रही है। यस, तो ये हमारी आ, ये तंतुरित मुस्कान से कविता में बताया गया है। तो शिशु के धूल धरिसित को देखकर कवि नागार्जुन की कल्पना कैसी प्रवलित प्रवलित हो रही थी? तो आप लिखेंगे, शिशु के धूल धसूरित धूसरित शरीर को देखकर कवि नागार्जुन जी की कल्पना प्रवलित हो रही थी कि तुम्हारे धूल से सने शरीर को देखकर लगता है कि मानो कोमल के फूल तालाब को झड़कर झोपड़ी में खिल रहे हो। यानी जो कोमल के फूल है, कमल के जो फूल है ना, वो तालाब में नहीं झोपड़ी में उग रहे हैं। जैसे लाइक तुम मिट्टी में सने ऐसे ही लग रहे हो। कहने का अर्थ है, धूल धूसरित बाल तन को देखकर हृदय कमल खिल उठता है। कवि कल्पना करता हुआ कहता है कि जैसे तुम प्राणवान हो और तुम्हारा स्पर्श पाकर ही कठोर पत्थर भी पिघल कर जल बन गया होता, अर्थात बच्चे के कोमल स्पर्श में इतनी जीवंतता है कि वह कठोर को भी कोमल बना देगी। आप इसे कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभुता। यहाँ पे ये क्वेश्चन, ये चैप्टर हमारा पोएम नहीं आ रही है, संगतकार आ रहा है। संगतकार कविता में कवि ने आम लोगों से क्या अपेक्षा की है? तो आप लिखेंगे, संगतकार कविता के आधार पर कवि की आम लोगों से अपेक्षा है कि जिस कारण आप लोग अपनी आवाज़ को उठाना उठाने की आ, उठा ऊंचा ना उठाने की संगतकार की कमजोरी या असफलता नहीं मानना चाहिए। संगतकार के प्रति भी संवेदनशील होना चाहिए।
और फिर लास्ट क्वेश्चन है, परशुराम के प्रति लक्ष्मण के व्यवहार पर अपने विचार लिखें। यानी परशुराम जी जो लक्ष्मण कैसा व्यवहार रखते हैं वो आपको बताना है। तो लक्ष्मण परमवीर हैं, ऐसे लोग स्वतंत्र ही निडर होते हैं, यानी वो जो लक्ष्मण है वो बचपन से ही निडर थे, यानी डरते नहीं थे किसी से। परंतु किसी वीर का उग्र होना आवश्यक नहीं, यानी लक्ष्मण साथ साथ उग्र भी थे और उग्र होना ज़रूरी नहीं। हमारे विचार से एक योद्धा का धर्म अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाना है, परंतु जहाँ पर परशुराम और लक्ष्मण के मध्य वाद विवाद चल रहा था वह युद्ध क्षेत्र नहीं था। परशुराम का असीमित क्रोध तथा लक्ष्मण की असीमित असीमित उग्रता, यानी वो ज़्यादा ही जवाब दे रहा था एंड उनका ज़्यादा ही क्रोध था, दोनों ही ठीक नहीं था। हर बात की अति बुरी होती है, यानी हर बात को बढ़ा चढ़ा के बोलना एंड हर बात का जवाब देना वो भी बुरा होता है। फिर भी हमारी समझ से लक्ष्मण को क्रोध की सीमा का उल्लंघन नहीं करना चाहिए था। भारतीय संस्कृति हमें बड़ों का सम्मान करना सिखाती है, अपमान नहीं। तो ये हम लिख सकते हैं और यहाँ फिर आप लक्ष्मण के सपोर्ट में भी आंसर लिख सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो तीन नंबर वाले हैं आपके। पहला प्रश्न दे रखा है आपको, बच्चे रोना धोना, पीड़ा, आपसी झगड़े ज़्यादा देर तक अपने साथ नहीं रख सकते। माता का अंचल पाठ के आधार पर इस कथन को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। तो आप लिखेंगे यहाँ पे, सॉरी यहाँ थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है। बच्चे रोना धोना, पीड़ा, आपसी झगड़े ज़्यादा देर तक अपने साथ नहीं रखते, ये कथन सही है। बच्चे सरल और निश्चल स्वभाव के होते हैं, वे लड़ाई झगड़े की कटुता को अधिक देर तक अपने मन में नहीं रख पाते, इसलिए वो किसी को बता देते हैं। उदाहरण के तौर पर जब कभी आम की फसल के समय आंधी आती है तब भोलानाथ अपने मित्रों के साथ बागों में चला जाता है, जहां उन्हें बूढ़े तिवारी जी मिल गए। बैजू ने उन्हें चिढ़ाना आरंभ कर दिया। उसकी शिकायत तब जब गुरुजी ने से की तो उन्होंने भोलानाथ की खूब खबर ली। भोलानाथ का रो रो कर बुरा हाल था। वह अपने पिता के साथ घर की तरफ चल दिए। रास्ते में भोलानाथ अपने मित्रों के साथ खेलने लगे। वहाँ खड़े लोग कहने लगे, लड़के और बंदर पराई पीड़ नहीं समझते, यानी लड़ाई झगड़ा नहीं समझते, ये हम कह सकते हैं। दूसरा प्रश्न जो है वो आपका जॉर्ज पंचम, यानी ये आपका चैप्टर आ ही नहीं रहा। तीसरा प्रश्न है, यात्राएं विभिन्न संस्कृतियों सॉरी विभिन्न संस्कृतियों के परिचित होने का अच्छा माध्यम है। साना साना हाथ जोड़ी यात्रा वृत्तांत के आधार पर, यानी आप यात्रा करते हैं तो आप लोगों से मिलते हैं ना, बहुत लोगों से मिलते हैं, नई नई बातें और कल्चर वगैरह सीखते हैं, तो वही आपको बताना है। इतिहास गवाह है कि सभी यात्राएं संस्कृतियों के परिचित होने का अच्छा माध्यम है। पाठ के आधार पर भी यह स्पष्ट होता है कि यात्राओं से हमें वहाँ की प्राकृतिक सौंदर्य के साथ साथ भाषा के बारे में, रीति रिवाज के बारे में, परंपराओं के बारे में, मान्यताओं से भी परिचित होते हैं। हम दूर बैठकर किसी स्थान की संस्कृति का अनुभव नहीं कर सकते। संस्कृतियों का आदान प्रदान इसकी अहम भूमिका निभाते हैं। पहाड़ी बच्चों को स्कूल जाने के साथ साथ माँ बाप का हाथ बटाते देखा उन्होंने।
ये सब हम अपने आंसर में लिख सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और Sample Paper की वीडियोस नहीं देखी अभी तक तो Sample Paper ज़रूर देख लें, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा पेपर के लिए। एंड ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी मैंने कराए हैं इन्हें एक बार पढ़ लीजिए और लिख ज़रूर लीजिएगा, जिससे आपको वो याद रहेंगे। Thanks for watching you, bye bye guys. Guys स्वागत है आपका अपने YouTube channel Study with Aman Cool में। तो हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे थे, तो हम आज की वीडियो में भी वही कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि CBSE में आ रखे हैं एंड आपके लिए इंपॉर्टेंट है because सबको क्वेश्चन मिल जाते हैं, बट एक एग्जैक्ट आंसर जो आपको CBSE वाले या एक एग्जामिनर माँगता है, एग्जैक्ट आंसर आपको वही लिखना होता है, वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एंड अगर आपको क्वेश्चंस आते हैं तो वीडियो जैसे मैं क्वेश्चन पढ़ूँ वीडियो को स्टॉप करिए, क्वेश्चन को साथ साथ लिखिए, जिससे आपको और अच्छे से तैयारी हो जाए। एंड अपना आंसर मैच करिए कि यस मैंने कौन सा पॉइंट नहीं लिखा अपने जो मैं आंसर आपको लिख बताऊंगी उसके साथ। तो सबसे पहले है जो क्वेश्चन घ का है, बाकी क ख ग आप सोचेंगे क ख ग कहाँ गए, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। फर्स्ट सेकंड थर्ड जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन जो है वो आपके दूसरे सिलेबस से है, दूसरे चैप्टर से है और सिलेबस में नहीं है, तो वो क्वेश्चन भी यहाँ पे नहीं दिया गया। अट नहीं रही है कविता में प्रकृति में परिवर्तन के जो दृश्य कवि को मंत्रमुग्ध कर दे रहे हैं, यानी कवि है उसे जो दृश्य उसने देखे उसे वो मंत्रमुग्ध एकदम माया में चला गया। उनका वर्णन अपने शब्दों में आपको बताना है, यानी साफ सीधा इसमें बताया गया है कि आपको इस चैप्टर पोएम में जो जो सुंदरता प्रकृति में परिवर्तन वगैरह दिखाया है वो आपको लिखना है। तो आप लिखेंगे यहाँ से, अट नहीं रही कविता में चारों तरफ छाई सुंदरता को देखकर कवि का मन अभिभूत हो गया है। फाल्गुन मास में प्रकृति नवपल्लव पुष्पों से सुशोभित होती है। हरियाली का वातावरण अनुपम हृदय की सृष्टि कर सृष्टि कर रहा है। कवि इस सौंदर्य से अपनी दृष्टि हटा पाने में असमर्थ है। वह इस सौंदर्य को निरंतर निहारता जा रहा है, क्योंकि फाल्गुन मास में प्रकृति का सौंदर्य अपनी चरम सीमा पर है। चारों तरफ हरियाली का वातावरण है, पेड़ पौधे रंग बिरंगे फूल एवं पल्लवों से लद गए हैं। शीतल मन सुगंधित पवनें सुहावने मौसम की सृष्टि कर रही हैं। तो आप ये लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सिमिलर है बट आपका आंसर सेम नहीं होगा इसमें। फाल्गुन की सुंदरता में ऐसा अलग और अनोखा क्या है कि कवि की आंखें उससे हट ही नहीं रही, अट नहीं रही कविता के आधार पर लिखिए। तो आप लिखेंगे अट नहीं रही कविता के कवि निराला जी सहृदय यानी हृदय के साथ होने के साथ साथ प्रकृति प्रेमी भी है।
इस कविता में कवि ने वसंत ऋतु की सुंदरता का बखान किया, यानी उसके बारे में बताया। वसंत ऋतु का जो आगमन है हिंदू के फाल्गुन महीने में होता है। फाल्गुन में प्रकृति में सर्वत्र सुंदरता का व्यापक हो गई है। फाल्गुन का मौसम अत्यंत मनमोहक होता है और आप लिखेंगे आगे, इसलिए कवि जो है वो कहते हैं कि जिधर भी देख रहा है वह हर सब और फाल्गुन की सुंदरता ही दिखाई पड़ रही है। चारों तरफ का दृश्य अत्यंत स्वच्छ तथा हरा भरा है। पेड़ों पर कहीं हरी तो कहीं लाल पत्तियां हैं। फूलों की मंद मंद खुशबू हृदय को मुग्ध कर देती है, इसलिए कवि की आंख फाल्गुन की सुंदरता से हट नहीं रही है। आपने ऐसे लास्ट में एंडिंग में हट नहीं रही है तो ये थोड़ी टोन बनाती है, तो ऐसे एंडिंग करनी होती है तो आपको और अच्छा लगता है आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपको वो करना है, यहाँ पे क्वेश्चन फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपका सिलेबस में नहीं है, मानवीय करुणा की दिव्य चमक चैप्टर से है, ये भी उसी चैप्टर से, तो ये वाला क्वेश्चन भी नहीं करना। थर्ड हमें करना है नवाब साहब ने खीरा खाने का जो कारण बताया क्या वह सही था, लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर लिखिए। तो आप यहाँ से लिखेंगे आंसर, लखनवी अंदाज व्यंग पाठ में, व्यंग है ये आपको पता है, पाठ में नवाब साहब ने बहुत ही यत्न से खीरा काटा, उस पर नमक मिर्च बुरका और अत्यंत सूंघ कर ही खिड़की से बाहर फेंक दिया। अपने नवाबी अंदाज को बरकरार रखने के लिए उन्होंने ऐसा किया। उनके अनुसार नवाबी अंदाज में खीरे को इसी तरह खाया जाता है, परंतु वास्तव में किसी अन्य व्यक्ति के सम्मुख खीरे जैसी मामूली सी चीज़ को खाना उनके नवाबी सम्मान को ठेस पहुंचाने जैसा था। यानी अगर वो किसी नॉर्मल या इंसान के सामने खीरा खाएंगे तो उनकी जो नवाबी आदत है, वो नवाबी सम्मान है, वो घट जाएगा उनके ख्याल से। उनका ऐसा करना उनके अहंकारी स्वभाव और आडंबर दिखावे का परिचायक है। ऐसा किया जाना सर्वथा अनुचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो दे रखा है, लेखिका की लेखक की तुलना में नवाब साहब अधिक शिष्ट और सभ्य थे, लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर लिखिए। सभ्य यानी पैसों वाला, तो आप लिखेंगे लखनवी अंदाज व्यंग पाठ में लेखक ने नवाब साहब की वास्तविकता को अनदेखा करके बनावटी जीवन जीने के विचार पर कटाक्ष करते हुए उन्हें सभ्य और शिष्ट कहा है। वास्तव में तो नवाब साहब सिर्फ दिखावे और वह नकली मनुष्य हैं, उन्होंने उन्हें शिष्ट व सभ्य नहीं कहा जा सकता। आज के समय में ऐसी घटनाएं देखी जा सकती हैं जिसमें लोग आडंबर और दिखावे के लिए किसी भी हद तक चल जाते हैं। इस कहानी में लेखक ने पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष किया है। केवल गंध के सहारे पेट नहीं भरा जा सकता, ऐसे लोग अपनी शान को बचाने के लिए केवल दिखावा करते हैं तथा अवास्तविक जीवन जीते हैं। दूसरा प्रश्न जो है वो उसमें आपको 25 से 30 शब्दों में और हर क्वेश्चन आपका दो मार्क्स का है। उत्साह कविता के काव्य सौंदर्य पर प्रकाश डालिए, तो आप यहाँ से आंसर करेंगे। इस कविता में जो है वो कवि ने बादलों सॉरी।
को एक अर्थ में चित्रित किया है। बादलों को जहाँ जहाँ तक तरफ, जहाँ एक तरफ पीड़ित प्यासे लोगों को आकांक्षा को पूरा करने वाला बताया गया, तो दूसरी तरफ बादल नई कल्पना और नए अंकुर के लिए विध्वंस, विलाप और क्रांति चेतना को संभव करने वाले हैं। कविता में कई स्थानों पर रूपक, अनुप्रास तथा पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार भी प्रयोग हुआ है। मुक्त छंद निराला के काव्य की विशेषता रही है, अतः इस कविता की रचना भी मुक्त छंद में ही की गई है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है निराला यानी उत्साह पाठ से दे रहा, उत्साह चार पोएम में आपको उत्साह दे रहा है। निराला जी यानी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने कविता के माध्यम से सामाजिक परिवर्तन के क्या संदेश दिए हैं, तर्कसंगत आपको उत्तर देना है। एंड आगे आप देखिए जो थर्ड एंड फोर्थ क्वेश्चन है वो कन्यादान से, तो आपको ये करने ही नहीं है। तो सेकंड क्वेश्चन हम आंसर करेंगे इसका। कवि ने बादल से सिर्फ रिमझिम फुहारे या बरसाने के लिए नहीं कहा, बल्कि गरजना करने के लिए भी कहा है, क्योंकि गरजना विद्रोह और क्रांति का प्रतीक है और वो, वो लाना चाहते हैं लोगों के जीवन में कि क्रांति आए और वो कुछ नया करने की चेष्टा रखें। कवि ने बादल के गरजने के माध्यम से कविता में नूतन क्रांति का आह्वान किया, यानी उसे बुलावा दिया है। कवि बादल के माध्यम से नई कविता रचने वाले कवियों का आह्वान करते हैं कि वह भी बादल के गरज के समान विलाप कार्य स्वर में क्रांति चेतनायुक्त काव्य पर सृजन करें। यह सामाजिक बदलाव का प्रतीक है। बादलों का गरजना समाज में विद्रोह तथा नए बदलाव की ओर संकेत करता है। समाज को बदलने के लिए विध्वंस की आवश्यकता होती है। बरसा, बर, बादलों को बरसना इतनी विध्वंस तथा नवीनता का प्रतीक है। नेक्स्ट जो थर्ड क्वेश्चन है वो आपका, आपको एक क्वेश्चन तीन मार्क का है, वो हम कर लेते हैं। पिता द्वारा भोलानाथ को खाना खिलाने के बाद भी उसकी माँ उसे खाना खिलाती थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता ज़रूर है ये आपका, ये आपको लिखना है। तो पिता खाना खिला देते थे पर उसके बाद माँ भी खिलाती थी। माता का आंचल पाठ के आधार पर आपको इसका उत्तर करना है। तो आप यहाँ से करेंगे। भोलानाथ अपने पिताजी के साथ बैठकर खाना खाता था। जब उसका खाना हो चुका होता था तब माँ उसे दोबारा अपने पास बिठाकर अपने हाथों से खाना खिलाती थी, क्योंकि उन्हें लगता था कि पुरुष बच्चों को खिलाना खाना जो है वो खिलाना नहीं जानते और माँ के हाथ से खाने पर ही बच्चों का पेट भरता है। माँ को ऐसा लगता था कि भोलानाथ का पेट नहीं भरा है, इसलिए वह अपने हाथ से भोलानाथ को बनावटी चिड़ियों का कोर बनाकर तरह तरह के प्रलोभन देकर खाना खिलाती थी। जब भोलानाथ सारा खाना खा लेता था तब उसकी माँ का मन संतुष्ट होता था। नेक्स्ट दूसरा प्रश्न है, हम न, हम सभी नदियों और पर्वतों के ऋणी हैं, कैसे? यानी ऋणी सॉरी ऋणी हैं, यानी हम उनके कर्जदार हैं, कैसे? साना साना हाथ जोड़ी पाठ के आधार पर आपको बताना है।
तो आप लिखेंगे, बहुत सी नदियों का स्रोत पर्वतों पर्वतों में स्थित हिमानियों में होता है। प्रकृति ने बर्फ़ के रूप में जल संचय की व्यवस्था की है। हर साल ये बर्फ़ गिरती है, फिर धीरे धीरे पिघलकर नदियों के रूप में बहती है। पर्वतों से प्राप्त जल सिंचाई तथा पीने के लिए प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पानी ही हमें पर्वतों से मिल रहा है। इस प्रकार प्रकृति जल जमा करती है। प्रकृति की अद्भुत जल व्यवस्था जीवन का आधार है। उसी जल तथा नदियों से मानव जीवन चलता है, अतः ये नदियाँ मानव के लिए वरदान स्वरूप है और हम सदा इन नदियों के ऋणी रहेंगे। अब तीसरा जो प्रश्न है वो आपका चैप्टर आ ही नहीं रहा, इसलिए हम इसका आंसर भी डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पे आपकी जो वीडियो है कंप्लीट होती है। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब नेक्स्ट जो important question है हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching video, bye bye guys. तो गाइस स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। तो आज के इस वीडियो में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी, बहुत ज़्यादा चांसेस है। ये आपके प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सब पढ़ लेते हैं बट एग्जैक्ट आंसर लिखने में ना नंबर कट ही जाते हैं। तो एग्जैक्ट आंसर को हमें समझना और कैसे लिखना होता है वो हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बट फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मेरी एक बात माननी है, आपको जैसे ही मैं क्वेश्चन पढ़ रही हूँ, अगर आपको उसका आंसर आपने चैप्टर पढ़ा है उसका आंसर आता है, मन में सोचिए, वीडियो को स्टॉप करके उस आन-, उसका आंसर सोचिए, उसको लिखो एंड then जब मैं आंसर उसका पढ़ूंगी बताऊंगी आपको, तो उससे आप अपना आंसर मैच करिए और कौन सा पॉइंट आपने नहीं लिखा वो आपको आ, देखना है, जिससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी आने वाले एग्ज़ाम के लिए। तो बालगोबिन भगत के व्यक्तित्व की दो विशेषता लिखें। बालगोबिन भगत का व्यक्तित्व कैसा था वो आपको लिखना है, तो आप यहाँ से लिखेंगे। इस वीडियो को स्टॉप कर सकते हैं अगर आंसर लिख रहे हैं तो। बालगोबिन जो भगत थे वो गृहस्थ होकर भी साधु का प्रतिनिधित्व करते थे, यानी वो उनकी घर गृहस्थी थी पर वो साधु की तरह जीवन व्यतीत करते थे। सामाजिक रूढ़िवादिता में विश्वास नहीं रखते थे वो। वह कबीर को अपना साहब मानते थे, उनके गीत गाते थे और जो कुछ भी खेत में उपजता उनको सबसे पहले कबीर के मठ में रख देते थे। दूसरा प्रश्न है, मन्नू भंडारी और उनके पिता के बीच मतभेद के दो कारण लिखिए। यानी जब लड़ाई होती थी मन्नू भंडारी और उनके पिता के बीच में, आपको उनके दो कारण लिखने हैं। पहला तो मन्नू भंडारी के पिता चाहते थे कि वह अपने घर में होने वाले राजनीतिक पार्टियों के लोगों के विचार सुने और समझे कि देश में कोई क्या कुछ हो रहा है। यही पिताजी के द्वारा दी गई आज़ादी की सीमा थी। वह क्रोधी और अहंकारी स्वभाव के थे, लेकिन मन्नू की आज़ादी की सीमा चार दीवारी से बाहर निकलकर आज़ादी के आंदोलन में भाग लेना था।
इसी कारण अपने पिता के साथ मन्नू की जो वैचारिक टकराहट टकराहट थी, क्योंकि दोनों के विचारों में विपरीत सोच थी। वो जो सोचते थे कि चार दीवारी में बंद रह के वो आज़ादी सोचे, बट मन्नू भंडारी सोचती थी कि मैं बाहर निकल के आंदोलन करूँ। दूसरा जो मन्नू स्वच्छंद ख्याल वाली थी और पिता जो है वो शक्की स्वभाव के थे और वो किसी की बातों पे भी आसानी से आ जाते थे। अगर कोई बोल रहा है कि अच्छी है तो अच्छी हो जाएंगी बच्ची, और अगर अच्छ-, अगर वो कोई बोल रहा है कि ऐसे लड़की को नहीं रखना चाहिए तो वो शक करने लग जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। कैप्टन कौन था? वह मूर्ति के चश्मे के बार-बार क्या क्यों बदल दिया करता था? आपको लिखना है। तो आप यहाँ से लिखेंगे, कैप्टन चश्मे वाला, आ, चश्मा बेचने वाला था, दुबला पतला मरियल सा आदमी था। वह इतना बड़ा देशभक्त था कि वह रोज़ अपनी फेरी में से नया चश्मा नेताजी की बगैर चश्मे वाली मूर्ति पर लगा दिया करता था। उसकी देशभक्ति का मजाक उड़ाने के लिए लोग उसे कैप्टन कहकर पुकारते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। खीरा काटने के में नवाब साहब की विशेषता का चित्रण अपने शब्दों में कीजिए। तो नवाब साहब की आपको चित्रण यानी उनके बारे में लिखना है। नवाब साहब ने पहले खीरा को धोया, पोंछा, सुखाया और फिर तौलिए से साफ किया। तत्पश्चात खीरे को फाकों में काटा और नमक लगाकर लाल मिर्च की सूखी बुरकी दी। इतने इत्मीनान से खीरों को सूंघकर बिना खाए ही दस रसास्वादन करके खिड़की से बाहर फेंक दिया। तो ये प्रतिक्रियाएं उनकी व्यक्तित्व की दिखाई हैं खीरा काटते वक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एंड जितनी भी अभी तक आप वीडियो देखे होंगे, आपने सारी अगर नहीं देखी तो प्लीज़ सारी वीडियोस देख लीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। अब आपने ज़्यादातर बा-, बाकी पार्ट को नहीं देखा होगा, मैंने लखनवी अंदाज़ की ज़्यादातर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिखाया आपको। अब हम और पार्टों के भी देखेंगे। सूरदास के पद पाठ के आधार पर आपको गोपियों के किन उदाहरण के माध्यम से उद्धव को लाने दिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में ज़रूर आता है, आप इसे याद भी कर लीजिएगा अगर आपको ये आंसर नहीं आता तो। आप लिखेंगे, गोपियों ने उद्धव से कहा कि उद्धव तुम तो कोमल के पत्ते के समान हो। कमल का पत्ता कैसा होता है? जो जल में, में भी रहता है और जल के प्रभाव से नहीं आता, यानी जल उसकी बूंद एक बूंद भी नहीं पड़ती उसे। और वो कहती हैं कि तुम तेल के समान हो, तेल की गागरी के समान हो, कृष्ण जल के समान हो जो तेल पर अपना प्रभाव नहीं छोड़ पाता, यानी तेल, अ, पड़ा हुआ है और पानी उसके ऊपर है तो पानी और तेल अलग हो जाएंगे, वो उस पर प्रभाव नहीं कर सकता। गोपियाँ कहती है स्वयं को चींटी और कृष्ण को गुड़ के समान बताती हैं। गोपियाँ कहती हैं कि जिस प्रकार जो हारिल पक्षी है ना, जैसे चींटी जो है वो बिना गुड़ के, बिना गुड़ के बिना नहीं रह सकती ना, वो यही कहती है गोपियाँ अपने आप को चींटी बताती है और कृष्ण को गुड़, वो गु-, गुड़ के बिना यानी कृष्ण के बिना नहीं रह सकती। और गोपियाँ कहती हैं कि मैं वो जिस प्रकार जो हारिल पक्षी है, आगे आप लिखेंगे, जो हारिल पक्षी होते हैं ना वो अपने पाँव में हमेशा, अ, लकड़ी रखे रहते हैं, यानी अपनी लकड़ी को पंजी में दबा कर रहता है, ठीक है, इसी प्रकार वह कृष्ण को मजबूती से पकड़ रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, उत्साह कविता में कवि बादलों को गरजने के लिए क्यों कहता है? बादल से कवि की अन्य अपेक्षाएं क्या हैं? तो आप लिखेंगे कवि निराला जो है वो एक क्रांतिकारी कवि हैं। वह लोगों में उत्साह बढ़ाकर क्रांति के द्वारा परिवर्तन लाने की बात कहते हैं, साथ ही प्यासे शोषित पीड़ित जन की आकांक्षाएं पूरी करने की भी बात करते हैं। कवि का मानना है कि किसी भी प्रकार की परिवर्तन के लिए कोमलता नहीं कठोरता की आवश्यकता होती है, इसलिए कवि बादल को बरसने के स्थान पर गरजने का आह्वान करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन जो है वो छाया मत छूना वाली पोएम से, तो ये नहीं करना हमें। फसल कविता में हाथों के स्पर्श की गरिमा और महिमा कहकर कवि क्या व्यक्त करना चाहते हैं आपको बताना है। यानी हाथों के स्पर्श से जो गरिमा और महिमा होती है वो बताना है आपको। तो फसल को हाथों के स्पर्श की गरिमा और महिमा कहकर कवि परिश्रमी किसानों जो बहुत मेहनत करते हैं किसान, उन्हें सलाम करना चाहते हैं तथा परिश्रम का महत्व बताना चाहते हैं, यानी मेहनत करने का कितना इंपॉर्टेंस है। किसान तपती गर्मी, कड़कड़ाती तथा हार्ड हार्ड कटपटाती ठंड तथा मूसलाधार बारिश में, बहुत तेज बारिश में भी दिन रात परिश्रम यानी मेहनत करते हुए खून पसीना एक करके फसल उगाने में लगे रहते हैं। उन्हीं के हाथों के स्पर्श के कारण फसलों में खेतों में लहलहाती फूल फुलाती दिखाई देती है। कवि किसान के प्रति अपना आभार व्यक्त करना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, संगतकार किन किन रूपों से मुख्य गायक की सहायता करता है? कविता के आधार पर उसकी विशेष भूमिका को स्पष्ट कीजिए, यानी कैसे वो हेल्प करता है वो आपको लिखना है। तो संगतकार मुख्य गायक को हमेशा बुलंदी पर पहुंचाने से में मदद करता है। वह हमेशा मुख्य गायक के सुर में सुर मिलाकर अपने बुलंदी पर पहुंचाने में प्रमुख भूमिका निभाता है। मुख्य गायक के सुर में सुर मिलाकर उसके प्रभाव को बढ़ाता है। जिस प्रकार क्रिकेट के मैदान में सभी खिलाड़ी अपना प्रदर्शन करते हैं, लेकिन श्रेय किसको जाता है? कैप्टन को जाता है। ठीक उसी प्रकार मुख्य गायक की सफलता के पीछे संगतकार यानी जो बाकी उनका हेल्प करते हैं उनका हाथ होता है। संगतकार गायक को महत्व को बनाए रखते हैं और अपना श्रेय भी नहीं लेते। अब ये जो प्रश्न है पाँच नंबर का, जो कि यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अथवा वाला हम नहीं करेंगे, हम यही वाला करेंगे कि अथवा वाला आपके चैप्टर से नहीं है। माता का आंचल नामक पाठ में लेखक ने तत्कालीन समाज के पारिवारिक परिवेश का जो चित्रण किया है उसे अपने शब्दों में लिखिए। तो वो आप कैसे लिखेंगे? माता का आंचल ग्रामीण संस्कृत पर आधारित लेखक के बचपन का संस्मरण है, यानी इनकी याद है। उस समय के सामाजिक परिवेश के में बच्चे बच्चों का बचपन बहुत ही स्वच्छंद और आनंद में था। पारिवारिक स्नेह तथा पिता पुत्र के प्रति अगाध प्रेम था। लेखक भोलानाथ उस समय का वर्णन किया है कि उनका अधिक समय पिता के साथ ही बीतता था, माता से सिर्फ दूध पीने का नाता था। सारा दिन भोलानाथ अपने मित्रों के साथ खेल तमाशों में व्यस्त रहते थे। पिता भी उसकी हर गतिविधियों में शामिल रहते थे। परंतु जब संकट आया तो भोलानाथ माँ की शरण में जा छुपता, क्योंकि हर बच्चे को लगता है कि संकट में माँ का, आगे आप लिखेंगे।
संकट में जो माँ का आंचल ही है वो उससे सबसे सुरक्षित और महफूज जगह है। बच्चों की शरारती तथा धार्मिक वातावरण का वर्णन भी किया है। नेक्स्ट आगे हम क्वेश्चंस करते हैं। अम, पहला खंड गा का क्वेश्चन आपको दे रखा है, यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपकी सिलेबस में नहीं है। दूसरा है, मन्नू भंडारी का अपने पिता से जो वैचारिक मतभेद था उसे अपने शब्दों में लिखिए। तो मन्नू भंडारी के पिता चाहते थे कि वह घर में होने वाली राजनीतिक पार्टियों के लोगों से विचार सुने, जाने और समझे कि देश में क्या हो रहा है। यहीं पिताजी ये भी चाहते थे कि वो चार दीवारी में सीमित रहे, यानी के द्वारा दी गई जो आज़ादी की सीमा थी। लेकिन मन्नू भंडारी की आज़ादी की सीमा चार दीवारी में से बाहर निकलने की थी, कर आज़ादी के आंदोलन में भाग लेना था। पिता को पढ़ने लिखने की स्वतंत्रता स्वीकार्य थी और पर राजनीतिक आंदोलन में भाग लेना पसंद नहीं था। मन्नू भंडारी ये सब करना था सही मानती थी। इसी कारण अपने पिता के साथ मन्नू की वैचारिक टकराहट थी, क्योंकि दोनों के विचार में विपरीत सोच थी। पिता चाहते थे कि वो घर पे ही रह के सब कुछ करे और बेटी चाहती है कि वह बाहर निकले। तीसरा प्रश्न है, नेताजी का चश्मा पाठ में बच्चों द्वारा मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा लगाना क्या प्रदर्शित करता है कि बच्चों में भी देशभक्ति की भावना है, ये यही करता है। आपको इसे बढ़ा के लिखना है, दो नंबर का है क्योंकि। बच्चों द्वारा नेताजी की मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा लगाना ये उम्मीद जगाता है कि हमारी भावी पीढ़ी में देशभक्ति की भावना, देश के शहीदों का आदर, नई पीढ़ी में जिम्मेदारी का एहसास प्रबल है। इस देश के नवनिर्माण में न केवल युवा बल्कि बच्चा बच्चा भी अपना योगदान देने में तत्पर है। बड़े व्यक्तियों से कहीं अधिक बड़े देशभक्त हमारे ननिहाल हैं। हमारा सुरक्षित हाथ, हमारा देश जो है वो सुरक्षित हाथों में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालगोबिन भगत सुस्त और बोधे से बेटे के साथ कैसा व्यवहार करते थे और क्यों? तो आप लिखेंगे यहाँ पे आंसर। बालगोबिन भगत का मानना था कि ऐसे व्यक्तियों को अधिक प्यार और स्नेह की आवश्यकता होती है जो लोग मानसिक रूप से सुस्त और बोधा होते हैं, यानी जो आलसी होते हैं। माता पिता के उनके प्रति कर्तव्य और भी बढ़ जाते हैं। उनका ये मानना था कि ऐसे लोग निगरानी और मोहब्बत के ज़्यादा हकदार होते हैं। वह प्रेम और ममता के अधिकारी सामान्य लोगों से ज़्यादा होते हैं। यदि ऐसे, आप लिखेंगे आगे, यदि ऐसे बच्चों को तिरस्कार उपेक्षित किया जाए तो उनमें असुरक्षा व हीनता की भावना जन्म लेगी तथा वे उनके भविष्य खतरे में पड़ जाएगा। यानी अगर हम उन्हें ज़्यादा प्यार नहीं करेंगे तो उनमें असुरक्षा यानी उन्हें लगेगा कोई हमारी हेल्प ही नहीं करता, कोई हमें प्यार ही नहीं करता, उन्हें ऐसी वाली भावना जग जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर बताइए कि लेखिका, लेखक ने यात्रा करने के लिए सेकंड क्लास का सेकंड क्लास का टिकट ही क्यों खरीदा, तो ये मैंने अपने लास्ट वीडियो जिसमें मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही डिस्कस करे थे उसमें भी बताया था, बट आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी तो मैं, मैं इसमें भी आपको बता देती हूँ। तो आप लिखेंगे, लेखक नई कहानी की रचना करना चाहते थे। उन्होंने सोचा कि मुसाफिर की ट्रेन में सेकंड क्लास का डिब्बा बिल्कुल खाली होगा, क्योंकि जिससे वह भीड़ से बचकर नई कहानी के विषय में एकांत में चिंतन करने के साथ साथ प्राकृतिक दृश्यों की शोभा भी निहार सकेंगे, जिस कारण उन्होंने एकांत की दृष्टि से सेकंड क्लास का टिकट खरीदा। और वो मानते थे कि अगर सेकंड क्लास का जो किराया होता है वो अधिक होता है तो कम लोग इसे खरीदते हैं, भीड़ कम होगी। क्लास किराया अधिक होता है तो भीड़ कम होगी और उन्हें एकांत चाहिए था। नेक्स्ट आगे आपको दे रखा है किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला, हर क्वेश्चन दो मार्क्स का है। संगतकार की मनुष्यता किसे कहा गया है, वह मनुष्यता कैसे बनाए रखता है? तो आप लिखिए, संगतकार की मनुष्यता ये है कि वह हमेशा स्वयं को मुख्य गायक के पीछे ही रखता है। वो मुख्य गायक को ही सबसे अधिक मानता है। वह अपनी मनुष्यता बनाए रखने के लिए कभी भी मुख्य गायक का अकेलेपन का एहसास नहीं होने देता। वह हमेशा मुख्य गायक को ऊंचाई पर रखता है तथा गायक की गरिमा को बनाए रखता है। जब मुख्य गायक का स्वर कभी अनहद से भटक जाता है तो संगतकार उन सुरों को संभालने का कार्य करता है और मुख्य गायक को हताश देने नहीं होने देता। मुख्य गायक के सुर से सुर अपना सुर ऊपर नहीं रखता। इसी प्रकार वह अपनी मनुष्यता को बनाकर रखता है। दूसरा प्रश्न हमें दे रखा है, अट नहीं रही कविता के आधार पर बसंत ऋतु की शोभा का वर्णन कीजिए। तो आप लिखेंगे, कवि निराला फाल्गुन और बसंत की शोभा का वर्णन करते हुए कहते हैं कि चारों ओर प्रकृति में अद्भुत सौंदर्य बिखरा हुआ है। बसंत का मादक सौंदर्य आंखों में समा नहीं पा रहा। पेड़ों पर नए पल्लव, दिल लाल और हरे रंग के पुष्प आ गए हैं। प्रकृति के गले में ही रंग बिरंगे पुष्पों की माला सजी हुई है। चारों ओर खुशहाल वातावरण है। बसंत की शोभा मंत्रमुग्ध करने वाली है, जिसको आंखें स्वीकार नहीं कर पा रही। तीसरा प्रश्न है, परशुराम ने अपनी किन किन विशेषताओं के उल्लेख के द्वारा लक्ष्मण को डराने, यानी परशुराम बोल रहे थे ना मैं ऐसा हूँ मैं वैसा हूँ, तो वो किन किन विशेषताएं अपनी कौन कौन सी जो है कैरेक्टर्स बता रहे हैं जिससे लक्ष्मण को वो डराने का प्रयास कर रहे हैं कि ये बच्चा ये तो डर जाएगा। तो परशुराम बोले हैं, यहाँ पे ये सेंटेंस सही नहीं दे रखा है, लक्ष्मण समबाहु की हजार भुजाओं को काटने वाली मेरी इस कुल्हाड़ी को और देख। यानी परशुराम बोलते हैं कि लक्ष्मण, ए लक्ष्मण, सहस्रबाहु यानी जिसकी इतनी ज़्यादा भुजाएं हैं, हजार भुजाओं को काटने वाली मेरी इस कुल्हाड़ी को देख जो उनके हाथ में होता है, ये गर्भ के शिशुओं को भी नहीं छोड़ती। यानी ये जो पेट के अंदर जो बच्चा होता है ना, इसकी टकराहट से गर्भ के अंदर जो शिशु है वो भी मर जाते हैं। ये बड़ी क्रूर है, पल भर में मैं तुम्हें इस काल का निवाला बना दूंगा, वो ये कहते हैं। मैं बाल ब्रह्मचारी हूँ और अत्यंत क्रोधी हूँ, ये सब बताते हैं। मैं मैंने अपनी भुजाओं के बल से धरती को क्षत्रियविहीन कर दिया था, यानी उन्होंने कहा था कि मैंने धरती पर जितने भी क्षत्रिय हैं उन सबको मार दिया था अपनी भुजाओं के बल पे। साथ ही सहस्त्रबाहु वध करने वाला बताया है, यानी सात भुजाओं वालों का भी वध करा है। अनेक बार इस धरती को जीतकर ब्राह्मण को दान में दिया, यानी अनेक बार मैंने इस धरती को जीता और ब्राह्मणों को दान में दिया है, पर कभी कभार पर तब भी कुछ क्षत्रिय बच जाते थे। और जो पशु लक्ष्मण जी हैं, राम जी हैं, वो सब क्या है, क्षत्रिय हैं। जो राजा कुल के हैं वो क्षत्रिय हैं, और जो ब्राह्मण होते हैं वो आ, आ, जो साधु टाइप है उन्हें ब्राह्मण की कैटेगरी में आ जाते हैं वो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, यहाँ पे ये वाला चैप्टर आपका आ ही नहीं रहा है। कवि ने शिशु की मुस्कान को दंतुरित मुस्कान क्यों कहा है? कवि के मन पर उस मुस्कान का क्या प्रभाव पड़ा है? तो आप यहाँ से इसका आंसर करेंगे। कवि ने शिशु की मुस्कान को दंतुरी मुस्कान इसलिए कहा है, अर्थात शिशु के नए दांतों की मुस्कान। शिशु की दंतुरित मुस्कान कवि के लिए मृतक में भी जान, यानी मरा हुआ भी उसमें जान आ जाएगी अगर वो उसकी मुस्कान देख लेगा तो। कवि के मन पर शिशु का मुस्कान का ये प्रभाव पड़ता है कि उसे लगता है कि कमल का फूल तालाब को छोड़कर स्वयं उसकी झोपड़ी में आकर खिल गया है, ऐसा होने लगता है। उसके मन में तरह तरह की कल्पनाएं आती हैं। कवि अत्यंत प्रफुल्लित हैं और आश्चर्यचकित हैं, उसका वात्सल्य जाग उठता है। तो यहाँ पे हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे हैं। अगर आपको वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। Thanks for watching you, bye bye guys. Guys स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। तो आज की इस वीडियो में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके पेपर के एग्जाम में आते हैं, because आप सब कहते हैं पी वाई क्यूज़ करो, पी वाई क्यूज़ करो, बट पी वाई क्यू के क्वेश्चंस मिल जाते हैं बट एग्जैक्ट आंसर नहीं मिलते। तो हम एग्जैक्ट आंसर के साथ पी वाई क्यूज़ यानी बहुत important question, previous year question जो कि CBSE के बोर्ड में आएंगे, तो आपके प्री बोर्ड में भी इस साल आ सकते हैं बिकॉज वो तो प्रीवियस ईयर आए हैं। तो हम उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। हर सब्जेक्ट में हम ये कर रहे हैं। तो इंग्लिश के भी मैंने डाल दिए थे, अब मैं हिंदी के भी सारे डाल दूंगी। आपके Sample Paper डल रखे हैं, Sample Paper को एक बार ज़रूर देख लीजिए क्योंकि पेपर पैटर्न आपको उसी से समझ आएगा। पेपर पैटर्न क्या है, यहाँ जो मैं क्वेश्चन कराऊंगी वहाँ बस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाऊंगी आपको। तो सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन है वो ये हमारा चैप्टर ही नहीं आ रहा, पर ये आया था आपका लास्ट ईयर में। तो थर्ड क्वेश्चन है लखनवी अंदाज़, जो कि आपका चैप्टर आ रहा है। लखनवी अंदाज़ पाठ में लेखक ने नवाब साहब की किस प्रकार की सनक का परिचय दिया है? ऐसी सनक से क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं, उदाहरण के साथ स्पष्ट कीजिए। अगर आपको अभी आंसर आता है तो वीडियो को पॉज करिए, आंसर बैठ के लिखिए। एंड अगर नहीं आता तो मैं आपको बताती हूँ। लखनवी जो अंदाज़ है उनके पाठ के लेखक हैं यशपाल जी। बिकॉज आपको दो नंबर का है, दो नंबर में पाँच छः लाइन लिखनी होती है। आपका आंसर अगर दो लाइन का भी है ना तो आपको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, तो आप चैप्टर के बारे में लिख सकते हैं। इस रचना के माध्यम से लेखक ने दिखावा पसंद लोगों को, लोगों की जो जीवन शैली है उसका वर्णन किया है, जो दिखावा करते हैं। इस पाठ के द्वारा उन्होंने खीरे के संबंध में नवाब साहब के व्यवहार को उनकी सनक बताया, यानी जो वो खीरे के तरफ व्यवहार रखते हैं उनका सनक है। सनक सकारात्मक भी और नकारात्मक दोनों रूप की हो सकती है। इस पाठ में लखनऊ के नवाब की सनक को नकारात्मक सनक कह सकते हैं। नकारात्मक सनक किसी व्यक्ति को समाज में हंसी का पात्र बना सकती है। वहीं सनक का सकारात्मक पक्ष व्यक्तियों को रातों रात प्रसिद्ध कर सकता है। प्रसिद्ध व्यक्ति विज्ञानियों की सफलता के पीछे उनकी सनक ही होती है, यानी आपकी सनक कैसी है वही हमें बताता है। किसी चीज़ के ऊपर सोचने की क्षमता, कुछ स्टेप हम बोल सकते हैं। वह अपनी सनक के कारण ही अपना लक्ष्य पाए बिना नहीं रुकते हैं। बिहार के दशरथ मांझी ने, आपने इनके बारे में सुना होगा, उन्होंने अपनी सनक के कारण ही, यहाँ पे आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, उन्होंने अपनी सनक के कारण यानी किसी चीज़ को करने की इच्छा के कारण ही पहाड़ काट कर ऐसा रास्ता बना दिया था जिसे वजीरगंज और अतरी के बीच की दूरी सीमित एक चौथाई रह गई थी। और ऐसा क्यों किया था? क्योंकि उनकी पत्नी जो है थी वो आ, मतलब उनकी पत्नी को हॉस्पिटल ले जाना था और पहाड़ चढ़ के ले जाने में इतना टाइम बीत गया और डॉक्टर ने कहा कि एक घंटे पहले लाते और फिर इतना पहाड़ चढ़ के वो सोच रहे थे कि अब किसी और की पत्नी के साथ ऐसा ना हो या किसी और के परिवारजनों के साथ ऐसा ना हो, तो उन्होंने जो पहाड़ है उसे काट के रास्ता बनाया था। तो आई होप ये आपने स्टोरी पढ़ी होगी दशरथ मांझी की, जिससे वजीरगंज और अतरी के बीच की दूरी सिमट कर एक चौथाई रह गई थी। अपनी सनक के कारण वह भारतीय माउंट मैन के नाम से भी जाने जाते हैं। महात्मा गांधी, भरत सिंह, भगत सिंह, ये आज़ादी की सकारात्मक सनक ने ही देश को अंग्रेजी गुलामी से मुक्त किया। तो ये सारे आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं। नेक्स्ट है लखनवी अंदाज, पाठ के आधार पर बताइए। नवाब साहब को खीरे खाने की तैयारी करते देख लेखक ने क्या सोचा, उसके मन में कौन सी इच्छा जगी और नवाब साहब के पूछने पर उसने खाने से क्यों मना कर दिया, आपको बताना है। नवाब साहब को खीरे खाने की तैयारी में देखकर लेखक के मुंह में भी पानी भर आया था। वह सोचने लगे कि ये खीरा कितना लजीज है। उनका मन भी खीरा खाने के लिए लया, ललायित हो गया, यानी लालचीपन आ गया उनके अंदर। परंतु पहले इनकार कर चुकने के कारण आत्मसम्मान की रक्षा के लिए लेखक ने खीरा खाने से इनकार कर दिया। आप मतलब ये होता है ना कि कोई भी आपको कुछ देता है तो आप मना कर देते हैं ना स्टार्टिंग में, बट आपका मन भी कर रहा होगा ना कि खाने का, बट फॉर्मेलिटी के लिए सब मना कर देते हैं। और बहाना किया कि उनका स्वास्थ्य सही नहीं है, उन्होंने ये बहाना दे के दिया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे तीन प्रश्न दे रखे हैं।
इस सत्र में पढ़ी गई इस किस कविता ने कवि ने बादलों के विविध रूपों का चित्रण किया है, उनका वर्णन अपने शब्दों में लिखिए। तो चलिए इसका आंसर करते हैं। एंड अगर आपको इसका आंसर पहले से आता तो एक बार नोटबुक में ज़रूर लिखिए, जिससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराली त्रिपाठी निराला जी जो हैं, उन्होंने उत्साह कविता में बादलों के विविध रूपों का वर्णन किया है। आपको बतानी थी कौन सी कविता, बता दी उत्साह कविता। ये कविता बादलों के रूप में आए दो अलग अलग तरह के बदलावों को दर्शाती है। इस कविता के माध्यम से जो निराला जी हैं, यानी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, जीवन को एक अलग दिशा देने एवं अपना विश्वास, जो विश्वास है खो चुके लोगों को प्रेरणा देने, यानी जो लोग अपना विश्वास खो चुके हैं, किसी पर ट्रस्ट करते थे वो खो चुके हैं, तो उन्हें एक दिशा देने, उन्हें मूव ऑन करने वगैरह के लिए तो एक ये कविता बनाई गई है आपके लिए। कवि जो है वो बादलों के आने के जिक्र के ज़रिए जीवन से निराश या हताश लोगों को ये उम्मीद देना चाहते हैं कि चाहे जो कुछ हो, लेकिन उनके जीव अपने आपके जीवन में भी खुशहाली ज़रूर लौटेगी और आपके अच्छे दिन ज़रूर आएंगे। कविता में उन्होंने दूसरा अहम संदेश ये दिया है कि जिस तरह बादल बेजान पौधों में नई जान डाल देते हैं, यानी अगर कोई पौधा मुरझा रहा है तो बारिश हो जाती है तो बेजान पौधे में भी जान आ जाती है, वैसे ही मनुष्य जो है सारे दुखों को भूलकर अपने जीवन में नई शुरुआत करनी चाहिए और ज़िंदगी में हमेशा आगे बढ़ता रहना चाहिए। यानी आपको आ, आपके पास्ट में कितने भी दुख हुआ हो आपके साथ, बट आपको उसके बारे में नहीं सोचना, आपको अपने फ्यूचर के बारे में देखना है और आगे बढ़ते रहना है। मुख्य रूप से निराला जी ने इस कविता के माध्यम से हमारे भीतर सोई हुई क्रांति को फिर से जगाने के लिए कहा है और वो बादलों के जैसे बादलों को कहते हैं कि इतनी जल्दी तेज़ी आओ, वैसे ही वो हमारे अंदर जो बुराई है, जो हमारे अंदर जो दुख वगैरह वो उसे छोड़ के आपको आगे बढ़ने की प्रेरणा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा जो क्वेश्चन है कन्यादान पोएम पे है, तो वो आपकी आ नहीं रही है। एंड ये वाला जो क्वेश्चन ये भी आपका कन्यादान का ही है, तो ये भी नहीं आ रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे मैं आपको वही क्वेश्चन करा रही हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको एक बार इसका आंसर लिख के ज़रूर देखना है। जब तक आप लिखेंगे नहीं तो पेपर में भी नहीं लिख पाएंगे। ये नहीं कि वीडियो देख ली आपने कुछ बस हो गया, ऐसा नहीं करना। वीडियो देखने के बाद लिखना भी है, स्टॉप करके आंसर सोचना भी है, तभी आप इसका आंसर कर पाएंगे। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपको अलग से करा रही हूँ। Sample Paper में भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं। तो चौथा प्रश्न है, प्रकृति के सौंदर्य का जो चित्र अट नहीं रही है कविता उपस्थित करती है अपने शब्दों में लिखी। यानी वसंत के बारे में थोड़ा अट नहीं रही है जो कविता में आपको सौंदर्य दिखाया है प्रकृति का, उसे ही आपको अपने शब्दों में उपस्थित करके लिखना है। तो चलिए करते हैं इसका आंसर। तो अट नहीं रही जो कविता उसमें फाल्गुन ऋतु का वर्णन है। फाल्गुन का सौंदर्य अन्य ऋतु और महीनों से बढ़कर होता है। उन्होंने इस कविता में इस महीने में प्रकृति एवं मानवीय मन में होने वाले बदलाव को बड़े ही सुंदरता से दिखलाया है। फाल्गुन के समय पूरी प्रकृति खिल सी जाती है। इस समय चारों ओर हरियाली छा जाती है, लताएं और डालियाँ पूरे रंग बिरंगे फूलों से सज जाती है।
प्राणियों का जो मन है वो उल्लास में यानी एकदम हंसी खुशी हो जाता है। ऐसा लगता है कि इस महीने में प्राकृतिक सौंदर्य छलक उठा है। हर तरफ सुगंधित वायु बहती रहती है, हर तरफ इतनी सुंदरता नजर आती है जिसका आंखों में समा पाना भी मुश्किल है। तो हम यहाँ तक इसका आंसर कर सकते थे। एंड हमें पता है इसका आंसर मतलब हमने पोएम को पूरा डिस्क्राइब कर दिया, पोएम में हमें अट नहीं रही, यही समझाया गया था। अब यहाँ पे भी दो प्रश्न आपको तीन नंबर के हैं, दो प्रश्न सात शब्दों में लिखना है। वात्सल्य और ममता की आधारभूमि एक रहने पर भी माता पिता और बच्चों के संबंध में तब से अब तक बदलाव हुए हैं। माता का अंचल पाठ के आधार पर इस उदाहरण स्पष्ट कीजिए, यानी इसका उदाहरण भी देना है आपको और इसे समझाना भी है, ये जो क्या बोला गया है। तो आप इसका आंसर सुनेंगे और अच्छे से समझेंगे। जो माता का आंचल है इस पाठ में जो भोलानाथ है, भोलानाथ को माता व पिता दोनों से बहुत प्रेम मिला। उसका दिन पिता की छत्र छाया में ही शुरू होता और उसकी पिता उसकी हर क्रीड़ा यानी हर खेल में सदैव साथ रहते। विपदा होने पर उसकी यानी प्रॉब्लम होने पर उसकी उसे सेफ भी रखते, रक्षा करते। परंतु जब वह सांप से डरकर माता की गोद में आता है और माता की जो प्रतिक्रिया होती है वैसी प्रतिक्रिया या उतनी तड़प एक पिता में नहीं हो सकती। यानी हम ज़्यादातर लोग कहते हैं ना कि माता का हृदय कोमल होता है, वैसे ही। लेकिन वर्तमान समय में वात्सल्य और ममता की आधारभूमि एक होने पर भी संबंधों में बहुत बदलाव देखने को मिलता है। कामकाजी माता पिता होने के कारण बच्चों का जो अधिकांश समय है वो दाई आया या दाई यानी जो आपकी जो आ, बोला जाता है दाई यानी दादी टाइप में हो जाती है, आया मौसी में हो जाती है, या बेबी सिस्टर की देखरेख में बीतता है, यानी आपकी कोई छोटी बहन बड़ा भाई इन सब में यानी इन सब में ही बीतता है। क्योंकि मम्मी पापा क्या होते हैं, कामकाज ही होते हैं, काम करने जाते हैं, जिससे वे माता पिता के साथ अधिक समय नहीं बिता पाते। आज तीन वर्ष की उम्र होते ही बच्चों को नर्सरी में भर्ती कर दिया जाता है, यानी नर्सरी क्लास में डाल दिया जाता है। और आज के बच्चे वीडियो गेम, टीवी, कंप्यूटर, शतरंज आदि खेलने में लगे रहते हैं, या फिर क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, बैडमिंटन या कार्टून आदि में ही अपना समय बिताते हैं। इसके अतिरिक्त हम बोले तो खेल सामग्री में आए अंतर ने बच्चों के नैतिक मूल्य को को भी प्रभावित करा है। वर्तमान समय में बच्चों द्वारा जो खेल खेले जाते हैं उन्होंने बच्चों को एकांकी बना दिया है। उनमें सहयोग, सहभागिता, सामाजिकता जैसे गुण धीरे धीरे समाप्त हो रहे हैं। पबजी वगैरह ये जो गेम है ना, इनसे आपका जो है दिमाग में और प्रॉब्लम होती है। आ, अभी आपको खेलते वक्त इसमें बहुत मज़ा आता है, सबको मज़ा आता है खेल खेलने में, बट जो चीज़ हमें अच्छी लगती है ना वही हमारे लिए नुकसानदायक होती है। तो ये बात हमेशा याद रखिएगा हमारी। अब तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साना साना हाथ जोड़ी पाठ के आधार पर बताइए कि पहाड़ के सौंदर्य पर मंत्रमुग्ध लेखिका पहाड़ों पर किस दृश्य को देख क्षुब्ध और परेशान भी हो जाती है। क्या आपने भ्रमण या पर्यटन के दौरान ऐसे दृश्य देखे हैं और ऐसे दृश्य और अपने मन पर पड़े उनके प्रभावों को अपने शब्दों में आपको लिखना है। तो ऐसे क्वेश्चन आपको करने की बहुत ज़रूरत है। तो इसका आंसर करते हैं। लेखिका हिमालय यात्रा के दौरान प्राकृतिक सौंदर्य के अलौकिक आनंद में डूबी हुई थी।
परंतु अकस्मात वहाँ के जनजीवन को उन्हें झकझोर दिया। वहाँ कुछ पहाड़ी औरतें जो मार्ग बनाने के लिए पत्थरों पर बैठकर पत्थर तोड़ रही थी, उनके आटे सी कोमल काया पर बच्चों में कुदाल व हथौड़े थे। कईयों की पीठ पर बच्चे भी बंधे हुए थे, यानी कुछ औरतें के पीठ पर बच्चे बंधे हुए थे। इनको देखकर लेखिका को बहुत दुख हुआ कि ये हम सैलानियों के भ्रमण के लिए हिमालय की इस दुर्गम घाटियों में मार्ग बनाने का कार्य कर रही है। यानी जो हम सब ट्रैवलर हैं, हम जब ये टूरिस्ट हैं, वो रास्ता बना रही हैं वो औरतें, और वो औरतें क्या कर रही हैं, अपने आ, मतलब काम तो कर रही हैं और अपने पीठ पे वो बच्चे भी लादी हुई हैं, अपने बच, बच्चों को अपने पीठ पे बांध कर वो रख रखी हैं एंड वो काम भी कर रही हैं। तो वो बहुत देख के उसे बुरा लगा। किसको लगा? लेखिका को। इनके लिए ये भोजन मात्र पाने का साधन है, यानी वो काम नहीं करेंगे तो उन्हें खाना नहीं मिलेगा, पैसे नहीं मिलेंगे। और हम जैसे सैलानियों, यानी हम जैसे आ, मतलब जो हम घूमने आए उनके लिए मनोरंजन का। दूसरी बार जब लेखिका ने जैसे देखा कि सात आठ साल के पहाड़ी बच्चों को रोज़ तीन साढ़े तीन किलोमीटर का सफ़र तय कर स्कूल जाने पड़ता है। स्कूल के पश्चात वे बच्चे मवेशियों को चराते हैं तथा लकड़ियों के गट्ठर भी ढोते हैं। आगे देखते हैं। तो उस प्रकृति का सौंदर्य के बीच जो भूख, दैन्य और जिंदा रहने की लड़ाई को देखकर लेखिका का मन क्षुब्ध और परेशान हो गया। आगे आपको लिखना है कि आपने कोई भ्रमण के दौरान ऐसा अनुभव करा है तो आप इसमें लिख सकते हैं। अगर हाँ आपने किया तो अगर, और नहीं भी किया ना तो भी आप नहीं भी लिख सकते हैं। बट इसमें आगे क्वेश्चन में भ्रमण किया तो कैसे कैसे देखा है, तो कहीं ना कहीं तो आज आप भी गए होंगे तो आप वहाँ पे लिख सकते हैं मैंने भ्रमण करते वक्त क्या क्या देखा एंड क्या मुझे अच्छा नहीं लगा घूमते वक्त, भ्रमण यानी घूमते वक्त क्या क्या अच्छा नहीं लगा, वो सब अपने मन से कुछ भी। यहाँ तक तो आपको बुक की लैंग्वेज का आंसर करना था, बट इसके नीचे का टीचर वैलिड रख, टीचर आपके आंसर पे ही वैलिड होगी, आप जो लिखेंगे वो करेक्ट जाएगा एंड नहीं लिखेंगे तो नंबर कट जाएंगे। तो प्लीज़ आप लिखिएगा आगे एंड मुझे कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं। हिंदी में टाइपिंग हो सकती है, हिंदी में आप बोल के अच्छे से लिख सकते हैं। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब हम नेक्स्ट आगे के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए और सैम्पल पेपर्स की वीडियो ज़रूर देख लीजिए। मैं बार बार कह रही हूँ, इंग्लिश में भी वही क्वेश्चंस आए थे, अब मैं और हिंदी में भी जो मैंने करवाए हैं वो क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, एक बार आप उसे चेक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ वीडियो शेयर ज़रूर करिए। Thanks for watching video, bye bye guys. Hello guys, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके last previous year question papers में भी आए हैं एंड uh, सभी क्वेश्चन तो देख लेते हैं बट उसका एग्जैक्ट आंसर नहीं देख पाते हैं। तो हम एग्जैक्ट आंसर के साथ कि कैसा CBSE वन आपसे चाहती है कि आप किस टाइप का आंसर लिखें, वो हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एंड आपको इससे प्रिपरेशन भी हो जाएगी कि आपको कितना आता है एंड कितना नहीं आता।
एंड मैंने इससे पहले और भी वीडियोस डाली हैं, Sample Paper को ज़रूर देख लीजिए क्योंकि सेम पैटर्न के क्वेश्चंस आते हैं उसमें से। एंड इससे पहले जो वीडियोस डाली है उससे अलग ही क्वेश्चंस मैं इस वीडियो में डाल देखूँगी, तो आपको हर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेनी है। आप पहले की वीडियोस नहीं देखी तो I suggest एक बार वीडियोस ज़रूर देख लीजिए। सबसे पहले हमारा जो क्वेश्चन है आ, वो हमें दे रखा है, दो उदाहरण दीजिए जिससे आपको लगा हो कि बालगोबिन भगत सामाजिक रूढ़ियों से ना बनकर प्रगा प्रगतिशील विचारों का परिचय देते हैं। यानी वो पुराने ज़माने की बातें लेके नहीं चलते, वो आ, अभी प्रगतिशील विचारों यानी जो अभी के चल रहे हैं उन पर ही वो परिचय देते हैं। तो आपको ये बताना है। Then अगर आपको इसका आंसर आता है ना तो वीडियो को पॉज करिए एंड अपनी एक रफ नोटबुक में आ, कैसे भी आंसर लिखिए। एंड then अगर आपको नहीं आता तो आप मेरे साथ देख सकते हैं आंसर। एंड अगर आपने लिख लिया है, वीडियो पॉज करके वीडियो ओपन करके लिख लिया तो आप अपना आंसर मैच करिए। तो इसका आंसर होगा, जब बालगोबिन भगत के बेटे की मृत्यु हुई तो उन्होंने सबसे पहले कहा कि पतोहू से दूसरा विवाह करने के लिए कहा। अगर वो रूढ़िवादी सोच के होते तो वो क्या कहते हैं कि सती प्रथा के कारण इसे भी मार दो, इसे भी जला दो, ऐसा हो जाता है ना। तो वो उन्होंने क्या कहा, तो इसका दूसरा विवाह कर दो। पतोहू ने अपने पुत्र का और पतोहू से यानी उन्होंने अपनी बहू से ही पुत्र का अंतिम संस्कार करवाया। उनके विचार से पति की मृत्यु के बाद एक स्त्री के लिए अकेले जीवन बिताना बहुत ही दुखपूर्ण और चुनौती भरा कार्य है। उनका ये व्यवहार सामाजिक रूढ़ियों से ना उठ ना बंद कर ऊपर उठता है। अगर हम दूसरा बात देखें तो भगत जो है वो गृहस्थ होकर भी एक साधु की परिभाषा पर खरे उतरे थे, खेती बाड़ी करते थे और जो भी खेत में अन्न उपजता और सबसे पहले कबीर के मठ में ले जाते और जो भी प्रसाद के रूप में मिलता उसी से गुजार बसर करते। तो ये हम कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम जो देखेंगे वो है सेकंड क्वेश्चन, लखनवी अंदाज चैप्टर से। नवाब साहब ने खीरा खाने की पूरी तैयारी की और उसके बाद बिना खाए फेंक दिया। इस नवाबी व्यवहार पर आप क्या कहेंगे या टिप्पणी दी टिप्पणी दीजिए। तो हम कह सकते हैं नवाब साहब अपनी नवाबी का दिखावा कर रहे थे। नवाब साहब की नवाबी पर व्यंग किया गया है। उन्होंने खीरे को पहले धोया, सुखाया, छीला और फिर फांकों फांकों में काट कर बाहर फेंक दिया। इससे उनके दिखावटीपूर्ण जीवन का पता चलता है कि वो कितना दिखावा करते हैं। वे खीरे को अपदार्थ और तुच्छ समझते हैं और वो सोचते हैं कि ये तो नॉर्मल लोग खाते हैं, गरीब लोग खाते हैं। इस प्रकार नवाबों का जो वास्तविकता से बेखबर होना दर्शाया गया है। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन जो है वो आपके सिलेबस में वो चैप्टर है ही नहीं। फोर्थ है, मन्नू भंडारी के व्यक्तित्व पर किन किन व्यक्तियों का प्रभाव किस रूप में पड़ा। तो सबसे पहले तो उनकी एक टीचर जो थी उनका प्रभाव पड़ा। मन्नू भंडारी पर उनके पिता और हिंदी की प्राध्यापिका शीला अग्रवाल का प्रभाव पड़ा। पिता की तरह वह भी देशभक्त और आज़ादी के आंदोलन में भागीदारी देने वाली देशभक्त थी। पिता की तरह वह भी शक्ति स्वभाव और तमाम गुण मन्नू में समाहित थे। और शीला अग्रवाल से उन्होंने साहित्य के क्षेत्र में आगे बढ़ाने का कार्य किया। मन्नू को चुनिंदा उच्च साहित्यकारों की पुस्तकें पढ़ने के लिए प्रेरित किया।
और साथ ही उन्होंने घर की जो चार दीवारी से बाहर निकल के उनके आंदोलन के लिए प्रेरित किया, अर्थात राजनीति में सक्रिय भागीदारी की प्रेरणा मिली। तो हम कह सकते हैं शीला अग्रवाल और उनके पिता ने उन पर जो है प्रभाव डाला। नेक्स्ट है, कैसे कह सकते हैं कि काशी संस्कृति की प्रयोगशाला है? नौबत खाने में इबादत पाठ के आधार पर लिखिए। तो हम कह सकते हैं काशी जो है वो संस्कृति की पाठशाला है, क्योंकि काशी में संगीत की एक अद्भुत परंपरा परी है, परंपरा रही है। बड़े बड़े रसी कंठे महाराज ने भी यही सबको संस्कृति का पाठ पढ़ाया। काशी में बाबा विश्वनाथ यानी शिव जी हैं, संकट मोचक हनुमान जी हैं, उनका मंदिर है। खान पान उत्सव और अन्य सामाजिक परंपराएं भी यहाँ पे विद्यमान है। काशी में गंगा गंगा जमुनी संस्कृति है, यानी गंगा काशी में है। और इसको शास्त्रों में आनंद कानन के नाम से भी जाना जाता है, यानी ये आनंद कानन का नाम इन्हें कहा गया है। और यहाँ हजारों साल का इतिहास छुपा हुआ है। यहाँ पे बिस्मिल्लाह खान है, वो हम कह सकते हैं। नेक्स्ट अब हम क्वेश्चन देखेंगे जो कि उत्साह कविता से है। उत्साह कविता में कवि बादल से क्या अनुरोध करता है, तो वो आप लिखेंगे। उत्साह कविता में कवि बादल से, तो कवि जो है वो बादलों से प्रे अनुरोध करते हैं, एक तरह से रिक्वेस्ट करते हैं कि बादलों तुम गगन के चारों ओर से घेर लो, यानी पूरे आसमान को चारों ओर से घेर लो, यानी आ जाओ। घोर अंधकार कर लो, यानी पूरा अंधेरा कर दो। क्रांति करो, यानी गुस्सा करो, मतलब एक क्रांति लाओ। अनंत दिशा से आकर घनघोर गरजना करके बरसो और तपती हुई धरा को शीतल कर दो, यानी हर दिशा से, अनंत दिशा यानी ए मतलब इन्फिनाइट, अनंत दिशा से आकर घनघोर गरजो, यानी इतना गरजो, इतना गरजो, इतना बरसो भी कि ये जो गरम गरम तपती हुई धरा है ना, भूमि है, इसे ठंडा कर दो। क्रांति के द्वारा परिवर्तन ले आओ, यानी ऐसी शोर मचाओ कि पूरा चेंज ही आ जाए, परिवर्तन आ जाए। जस्ट लाइक अगर कोई सूखा होता है और बारिश हो जाती है तो पानी पानी बाढ़ आ जाती है ना, तो बदलाव नहीं आ जाते वही। बादलों को क्रांति दूत मानकर सोए अलसाए कर्तव्य विमुख लोगों में उत्साह लाने के लिए अनुरोध करते हैं, यानी जो बादलों बादल से हम जो सोए और आलसी लोग होते हैं ना, उनमें क्रांति लाने का उत्साह बढ़ाने के लिए वो कवि जो है वो अनुरोध करते हैं। नेक्स्ट भाव स्पष्ट कीजिए। छू गया तुमसे कि झड़ने लग पड़े शेफालिका के फूल, बास था कि बबूल। तो यहाँ पे आपको लगेगा कि ऐसे क्वेश्चन तो आएंगे नहीं, बट ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं एंड इनकी प्रैक्टिस भी आपको पढ़नी है। आपको ये क्वेश्चन दे दिया, अब आपको बताना है कि इसका मीनिंग क्या है। तो ए, मतलब तुम्हारे छूने का स्पर्श इतना ज़्यादा है कि जो शेफालिका के फूल है वो झड़ रहे हैं, जग लग रहा है, तो ये आपको ऐसे स्पष्ट करना है। तो इसका आंसर हम करते हैं।
कवि अपने शिशु की दंतुरित मुस्कान को देखकर कहता है कि तुम्हारे नए दांतों की मुस्कान एक आकर्षण है, यानी एक तरह से अट्रैक्शन हो रही है। जैसे ही मैंने तुम्हें छुआ ऐसा लगा कि शेफालिका के जो सफ़ेद फूल है वो झड़ रहे हैं। तुम्हारी मुस्कान देखकर बांस भी बबूल में भी शेफालिका के जैसे फूल खिलने लगेंगे। यानी बांस और बबूल जो कीट कांटेदार जो है कांटेदार पेड़ पौधे होते हैं उनमें भी शेफालिका के कोमल फूल आ जाएंगे, खिलने लगेंगे। कवि का कठोर व कांटों से भरा जीवन बच्चे के स्पर्श से, यानी कवि का जो जीवन है कठोर कांटों से भरा, मुश्किलों से भरा, वो बच्चे के एक स्पर्श से, बच्चे के एक छूने से, उनकी वात्सल्य की भावनाओं से भर उठा है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये आपकी पोएम नहीं आ रही, ये भैया आपका पोएम नहीं आ रही। फिर लास्ट अड़ा क्वेश्चन है, मंजे हुए प्रतिष्ठित संगीतकार को भी अच्छे संगीतकार की आवश्यकता क्यों होती है, ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए, तो आप इसे ज़रूर करिएगा। जब कभी मंजा हुआ संगीतकार अपने सुरों के जंगल में भटक जाता है, यानी संगीतकार भी जो है ना मतलब कुछ गाते गाते कुछ भटक जाता है ना, तो अनहद में चला जाता है। अगर अ, मतलब गाते गाते अपने सुर में ही चला जाता है, तब संगीतकार ही यानी संगतकार ही जो है वो अपने सुरों को संभालने का कार्य करते हैं, गायन को प्रभावशाली बनाता है। संगतकार ही मुख्य संगीतकार या गायक है, यानी संगीतकार कौन होते हैं, जो गायक होते हैं, और संगतकार जो होते हैं उनकी गायनी में, गाने में हेल्प करते हैं, गायक का अस्तित्व बचाते हैं और स्वयं हमेशा मुख्य गायक के पीछे रहता है और उसका साथ देता है। नेक्स्ट है जॉर्ज पंचम की नाक वाला आपका क्वेश्चन चैप्टर नहीं है, ये वाला चैप्टर है, हम इसके आंसर कर क्वेश्चन करेंगे। माता का अंचल पाठ की दो बातों का उल्लेख कीजिए जो आपको अच्छी लगी हो और आपको इनसे क्या प्रेरणा मिली। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार CBSE में ज़्यादातर आता है, तो आप इसका आंसर करेंगे। माता का आंचल पाठ ग्रामीण संस्कृति के बच्चों के बचपन की एक जीवन झलक है। इस पाठ में बच्चों के स्वच्छंद बचपन का वर्णन है, किस प्रकार वह अपने हमजोलियों के बीच मिट्टी में ही खे बिना खेल खिलौने का अपना जीवन बिताते हैं। पिताजी का भोलानाथ के हर खेल में शामिल होना, हर खेल पर अपनी बच्चे से टिप्पणी देना बहुत अच्छा लगा। और वह जब चूहे के बिल में से सांप निकल आया और दहशत में आकर संकट के समय भोलानाथ अपनी माँ के आंचल में जाकर छुप जाना, वो भी बहुत अच्छा लगा हमें। इस पाठ में गुदगुदाने वाले प्रसंग भी अनेक हैं। पिता का इस प्रकार बच्चा बन जाना बहुत सुखद अनुभव है जो सभी पाठकों को गुदगुदा देता है, यानी ये सारी चीज़ें हमें अच्छी लगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे चार प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। पहला जो प्रश्न है वो आपका चैप्टर ही नहीं आ रहा। सेकंड है मन्नू भंडारी, यानी एक कहानी ये भी से मन्नू भंडारी का अपने पिता से जो वैचारिक मतभेद या उसे अपने शब्दों में, यानी अपने पिता से वो मतलब लड़ती थी या एक तरह से आ, इनकी अलग आ, मतलब उनके पिता की अलग सोच थी और उनकी अलग सोच थी, उस पर आपको वैचारिक मतभेद बताना है।
तो मन्नू भंडारी और उनके पिता के बीच वैचारिक रूप से काफ़ी मतभेद थे। वह उनके पिता अहंकारी थे, क्रोधी और शक्की तथा सामाजिक प्रतिष्ठा के प्रति सजग रहने वाले व्यक्ति थे। यानी समाज के बारे में वो बहुत सोचते थे कि लोग क्या कहेंगे वगैरह वगैरह। यद्यपि वह आधुनिकता के समर्थक भी थे, यानी वो स्त्रियों की प्रतिभा और क्षमता को समझते थे तथा उनका सम्मान भी करते, पर उनकी ये सारी भावना उनके दकियानूसी विचारों के तले दब जाती थी। यानी अब उन्हें मतलब स्त्रियों से को मतलब स्त्री का सम्मान करते थे, उनकी शिक्षा पर भी उन्हें अच्छा लगता था, बट कुछ जो जस्ट लाइक वो अहंकारी और समाज की बातों में आके यानी उनके दकियानूसी जो विचार है उनसे ये जो स्त्री के लिए कुछ अच्छा करना वो वाली सोच जो है वो दब जाती थी। अब लेखिका उनकी एक खामियों पर झल्लाती थी कि उन्हें गुस्सा आता था। वह लेखिका को घर गृहस्थी के कार्यों से दूर रखकर जागरूक नागरिक बनाना चाहते थे। घर में राजनीतिक जमा बड़ों में भाग लेने की सीख देते थे, पर घर के बाहर सक्रिय भागीदारी के विरुद्ध थे। यानी वो चाहते थे कि वो खाना वाना ना बनाए, रसोई को वो भटियार खाना कुछ इस टाइप में कहते थे कि मन्नू भंडारी जो है वो रसोई में ना जाए, जो यहाँ पे घर के अंदर मीटिंग हो रही है उसमें बैठे। बट वो चाहते थे कि वो मतलब एक अच्छा नागरिक बने पर घर के अंदर रह के, जो कि मन्नू भंडारी को बिल्कुल नहीं पसंद था। इसके कारण वह पिता की दी हुई सीमित आज़ादी के दायरे में बंद रह नहीं रहना चाहती थी। वह आज़ाद ख्यालों की थी, जिस कारण पिता पुत्री में मतभेद होना स्वाभाविक था। इतना ही नहीं, पिता पुत्री के विचारों का मतभेद विवाह के विषय में भी था। लेकिन राजेंद्र के साथ विवाह करना चाहती थी, परंतु पिताजी का इसका विरोध करते थे। इन्हीं कारणों से लेखिका की अपनी पिता के साथ वैचारिक टकराहट थी। पिता को पढ़ने लिखने की स्वतंत्रता स्वीकार्य थी, पर राजनीतिक आंदोलन में भाग लेना पसंद नहीं था। मन्नू भंडारी ये सब करना चाहती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, नेताजी का चश्मा पाठ में बच्चों द्वारा मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा लगाना क्या प्रदर्शित करता है? ऑफ कोर्स उनका ये देशभक्ति को प्रस्तुत करता है। तो आप लिखेंगे, नेताजी का पाठ में बच्चों द्वारा मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा लगाना ये प्रदर्शित करता है कि हमारी आने वाली भावी पीढ़ी में देशभक्ति और देश प्रेम की भावना है। इस देश के नव निर्माण से न केवल युवा बल्कि बच्चा बच्चा भी अपना योगदान देने में तत्पर है। देशभक्त कैप्टन मरकर भी इस कब्जे में बच्चों में जिंदा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि आपका है, बालगोबिन भगत अपने सुस्त और बोधे से बेटे के साथ कैसा व्यवहार करते थे और क्यों? आपको बताना है, तो आप लिखेंगे यहाँ पे, बालगोबिन भगत का अपने सुस्त और बोधे से बेटे के साथ अत्यंत आत्मीय व्यवहार था। वह जानते थे कि इसे अधिक प्रेम की आवश्यकता है, क्योंकि ऐसे बच्चों को विशेष स्नेह व देखभाल की ज़रूरत होती है जो आलसी होते हैं। ऐसे लोग निगरानी और मोहम्मद मोहब्बत के ज़्यादा हकदार होते हैं। यदि ऐसे बच्चों को तिरस्कार यानी अगर हम इनकी देखभाल ना करें तो वो अपेक्षित किया जाए तो यानी उन्हें सुरक्षा ना दी जाए तो वो असुरक्षा व अहीनता की भावना जन्म लेगी कि मुझसे तो कोई प्यार ही नहीं करता, कुछ इस टाइप में उनके अंदर चलने लगे और वो अपने ही माता पिता की रिस्पेक्ट करना भूल जाएंगे और उनका भविष्य भी खतरे में पड़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपका है, लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर बताइए कि लेखक ने यात्रा करने के सेकंड क्लास का टिकट ही क्यों खरीदा। तो आप इसका आंसर करेंगे, लेखक ने सेकंड क्लास का टिकट इसलिए खरीदा क्योंकि लेखक का अनुमान था कि सेकंड क्लास का डिब्बा खाली होगा, जिसमें भीड़ से बचकर नई कहानी के विषय में एकांत में चिंतन करने के साथ साथ प्राकृतिक दृश्यों की शोभा भी निहार सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि एक इम्पॉर्टेंट और लास्ट क्वेश्चन है, सिक्किम की युवती के कथन में मैं इंडियन हूँ से स्पष्ट होता है कि अपनी जाति, धर्म, क्षेत्र और संप्रदाय से आ, सिक्किम की युक्त आप लिखेंगे संप्रदाय से अधिक महत्वपूर्ण राष्ट्र है। आप किस प्रकार राष्ट्र के प्रति अपने कर्तव्य निभाकर देश के प्रति अपना प्रेम प्रकट कर सकते हैं, आप बताइए। तो जिस प्रकार सिक्किम की युवती ने अपने कथन में कहा कि मैं इंडियन हूँ, इससे स्पष्ट होता है कि वह जाति, धर्म, संप्रदाय से कहीं अधिक राष्ट्र को महत्व देती है। उसी प्रकार हम भी अपने राष्ट्र के प्रति अपना कर्तव्य निभाकर देश के प्रति अपना प्रेम प्रदर्शित करेंगे। हम लोग आजकल कई पर्यटन स्थलों में आधुनिकता के रंग में रंगी हुई प्रकृति को जाने अनजाने नष्ट कर रहे हैं, वहाँ के सौंदर्य को नष्ट कर रहे हैं। इसे रोकना होगा, नहीं तो हम प्रकृति के सौंदर्य से वंचित रहेंगे। हम एक जागरूक नागरिक होने के नाते जन जन में स्वच्छता का संदेश देना होगा। पर्यावरण को स्वच्छ बनाने के लिए लोगों को अधिक से अधिक वृक्षारोपण करने होंगे, पेड़ों को ना काटना होगा, प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों एवं उपकरणों से कम से कम प्रयोग आदि प्रति जागरूक करने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे आपकी जो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो थी वो कंप्लीट होती है। I hope आपको समझ आ गया हो सब कुछ। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक भी ज़रूर करेगा। आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thanks for watching you, bye bye guys.
स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मो, आ, मतलब आपके जो पैराग्राफ वाले क्वेश्चन आते हैं, सीन पैसेज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, कैसे कैसे पैसेज आपके आ सकते हैं वो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे पहला क्वेश्चन दे रखा है, आ, इस पैसेज को पढ़ना और नीचे जो क्वेश्चंस दिए हैं उन्हें करना है। तो छोटा सा पैसेज हम पढ़ लेते हैं। जीप कस्बा छोड़कर आगे बढ़ गई थी, कौन सा चैप्टर है याद आ गया होगा आप सबको, हालदार साहब यानी नेताजी का चश्मा वाला चैप्टर है।
इस मूर्ति के बारे में सोचते रहे और अंत में निष्कर्ष पर पहुँचे कि कुछ कुल मिलाकर कस्बे के नागरिकों का ये प्रयास सराहनीय ही कहा जाना चाहिए। महत्व मूर्ति के रंग या कद का नहीं, उस भावना का है, वरना तो देशभक्ति भी आजकल मजाक की चीज़ होती जा रही है। दूसरी बार जब हालदार साहब उधर से गुजरे तो उन्होंने मूर्ति के कुछ अंतर दिखाई दिया। ध्यान से देखा तो पाया कि चश्मा दूसरा था। अब यहाँ पे पहला प्रश्न है, हालदार साहब को कस्बे के नागरिकों को कौन सा प्रयास सराहने लगा और क्यों? आपको ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है तो आपको आंसर करना है, हालदार साहब को कस्बे के नागरिकों के द्वारा नेताजी का मूर्ति का लगाना सराहने लगा क्योंकि इसमें कस्बे वालों की देशभक्ति की भावना दिखाई दे रही थी। दूसरा प्रश्न ऐसा आ सकता है, देशभक्ति भी आजकल मजाक की चीज़ होती जा रही है, इस पंक्ति में देश और लोगों की किन स्थितियों की ओर संकेत किया है? तो आप लिखेंगे, हालदार साहब को लगा कि कैप्टन जो मूर्ति का चश्मा बदलता रहता था, पान वाले ने उसका मजाक उड़ाया था। नेताजी की प्रतिमा देशभक्ति की परिचायक थी। हालदार साहब को ये कतई पसंद नहीं था कि प्रतिमा से संबंधित किसी भी चीज़ का कोई मजाक उड़ाए। वह बार बार सोचते थे कि उस कौम का क्या होगा, यानी उस देश का क्या होगा जो अपने देश की आ, मतलब उस धर्म का क्या होगा जो अपने देश की खातिर घर गृहस्थी जवानी ज़िंदगी सब कुछ देश पर न्यौछावर करने पर हंसती है। उन्हें बहुत ख़राब लगा कि देशभक्ति भी आजकल मजाक की चीज़ होती जा रही है। तीसरा प्रश्न है, दूसरी बार मूर्ति देखने पर हालदार साहब को उसमें क्या परिवर्तन दिखाई दिया? तो दूसरी बार मूर्ति देखने पर हालदार साहब ने देखा कि मूर्ति का चश्मा बदल गया था। साइकिल पर चश्मे आ, साइकिल पर चश्मे बेचने वाला मूर्ति का चश्मा बदल गया था। मोटे फ्रेम वाले चश्मे की जगह तार के फ्रेम वाले चश्मे ने ले ली थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, बालगोबिन भगत में पाठ, बालगोबिन भगत जो पाठ है उसमें किन सामाजिक रूढ़ियों पर प्रहार किया गया है? तो आप लिखेंगे, बालगोबिन भगत पाठ में दर्शाई गई सामाजिक रूढ़ियाँ जैसे समाज में स्त्री द्वारा मृतक को आग देने का नियम नहीं था, पर बालगोबिन ने पुत्र के क्रियाक्रम के समय पतोहू द्वारा ये आग लगाई, मतलब उनमें आग से जलवाया था। इस समय उस समय जो ये उस समय के नियम के विरुद्ध था। दूसरा, उन्होंने पतोहू के भाई को बुलाकर पतोहू के पुनर्विवाह का जोर दिया, यानी बहू के भाई को बुलाया और कहा कि इसकी दूसरी शादी करवा दो, जो कि तब की रूढ़िवादी सोच में एकदम बिल्कुल गलत था, अमान्य था कि दूसरी शादी नहीं हो सकती। नेक्स्ट देखते हैं, दूसरा क्वेश्चन आपके सिलेबस में नहीं है। तीसरा है, काशी में बाबा विश्वनाथ और बिस्मिल्लाह खान एक दूसरे के पूरक हैं। पूरक यानी एक दूसरे से विपरीत है। बाबा विश्वनाथ जी हैं शिव जी, शिव जी जो है वो हिंदू धर्म के देवता माने जाते हैं, बट बिस्मिल्लाह खान जो है वो मुसलमान है, तो ये एक दूसरे के पूरक हुए। तो इसको आपको अच्छे से आशय करना है, तो आप इसका आंसर करेंगे।
आप लिखेंगे काशी में बाबा विश्वनाथ और बिस्मिल्लाह खान एक दूसरे के पूरक हैं या एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, हम ये भी कह सकते हैं। काशी आज भी बिस्मिल्लाह खान के सुर पर सोती और जागती है। काशी में मरण भी मंगल माना जाता है। सबसे बड़ी बात यह है कि काशी के पास बिस्मिल्लाह खान है जैसा हीरा है जो दोनों कौमों को एक होने की प्रेरणा देता है, यानी दोनों धर्मों को एक होने की प्रेरणा दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्तमान समाज को संस्कृत कहा जा सकता है या सभ्य? आप तर्क सहित उत्तर दीजिए। संस्कृत कहा जाएगा या सभ्य कहा जाएगा? हमें तो अब मेरे ख्याल से सभ्य कहा जाएगा। अब हम इसका उत्तर दे सकते हैं कैसे, आ, वो देखते हैं हम। तो यहाँ लिखा है वर्तमान समाज को संस्कृत की अपेक्षा हम सभ्य समाज कहा जा सकता है, यानी इस आंसर ने भी सभ्य ही बोला है। आज हमारे खान पीन, ओढ़ने पहनने, रहन सहन के तरीके, गमन आगमन, आने जाने के साधन सभी हमारी सभ्यता है। हम पूर्व पीढ़ियों द्वारा आकर्षित, यानी जो पहले लोगों ने बना लिया उसी पर आकर्षित, उसी के द्वारा काम कर रहे हैं, तरीकों और साधनों का प्रयोग कर रहे हैं। हमने स्वयं आवश्यकता की कल्याण की भावना से प्रेरित कोई आविष्कार नहीं किया। ऐसे में हम संस्कृत नहीं है परंतु सभ्य अवश्य कहला सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे क्वेश्चन जो कि पद्यांश को पढ़ के आपको करना है, ऐसे क्वेश्चन भी आपके आ सकते हैं। हमारे हरी हारिल की लकड़ी, मन क्रम बचन नंद नंद उर, ये ऋण करी पकड़ी, जागत सोवत स्वम दिवस निसी कान्हा कान्हा चक्री, सुनत जोग लागत है ऐसा ज्यो करई ककरी, सूतो ब्याधि हमको ले आए देखी सुनी ना करी, या तो सुर तिनही ले सोपो जिनके मन चक्री। अब यहाँ से यहाँ तक आपका दे रखा था पैसेज पोएम, इसके आधार पर प्रश्न है हारिल की लकड़ी किसे कहा गया और क्यों? तो गोपियाँ हारिल की लकड़ी कृष्ण के लिए कहती हैं क्योंकि जैसे हारिल पक्षी लकड़ी के आश्रय को नहीं छोड़ता, उसी प्रकार जो गोपियाँ हैं वो कृष्ण के आश्रय को नहीं छोड़ सकती या छोड़ना ही नहीं चाहती। उन्होंने मन क्रम वचन पूरी तरह से श्री कृष्ण को पकड़ रखा है। दूसरा प्रश्न है तिन्हई ले सोपो में किसकी और क्या संकेत किया गया है? तिन तिन्हई यानी तिनका। गोपियाँ उद्धव को कहती हैं कि हम तो पूरी तरह कृष्ण में हो गई हैं और हमें योग की ज़रूरत नहीं है, हमारा मन भ्रमित नहीं है। इस योग की आवश्यकता तो उनको है जिनका मन चक्री के समान घूमता रहता है, यानी एक जगह नहीं लगता, एक जगह नहीं टिकता, यानी आज इसके साथ फिर दूसरे किसी के साथ फिर किसी के साथ, ऐसा हो जिसका मन होता है उनके मन चक्री होती है। इसलिए इसलिए लोग ये जो योग है ऐसे लोगों को सौंप दो। तीसरा प्रश्न है गोपियों को योग कैसा लगता है? तो गोपियों को योग कड़वी ककड़ी के समान लगता है। आप लिखेंगे गोपियां कहती हैं कि योग उन्हें कड़वी ककड़ी की तरह लगता है जिसे खाया या निगला नहीं जा सकता। गोपियां ये भी कहती हैं कि वे पूरी तरह कृष्ण में हो गई हैं, यानी कृष्ण के आ, में समा चुकी हैं।
नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं, जयशंकर प्रसाद के जीवन में कौन-कौन से अनुभव उन्हें आत्मकथा लिखने से रोकते हैं? तो आप लिखेंगे यहाँ से, जयशंकर प्रसाद अपनी आत्मकथा लिखने से बचे रहे थे। उन्हें लगता था कि उनका जीवन बहुत साधारण है, कुछ हुआ ही नहीं तो लिखूं क्या। इसमें कुछ ऐस, भी ऐसा नहीं है जिसमें लोगों की किसी प्रकार की प्रसन्नता हो सके। उनका जीवन दुखद अनुभवों से भरा हुआ था जिन्हें वह किसी और से बांटना नहीं चाहते थे। उनके मन के किसी के प्रति कोमल भाव और निजी भावना वह किसी अन्य के सामने नहीं रखना चाहते, यानी वो अपने इमोशंस को सबके सामने नहीं लाना चाहते थे। इन्हीं सब कारणों से वह अपनी आत्मकथा नहीं लिखना चाहते थे। दूसरा प्रश्न हम देखते हैं, बादलों की गरजना का आह्वान कवि क्यों करना चाहते हैं? उत्साह कविता की यानी बादलों की गरजना को क्यों बुलाना चाहते हैं कवि? आपको कविता के आधार पे यानी जो आपकी कविता है उत्साह, उसके आधार पे बताना है। बादलों की गरजना यानी बादलों को बुलाना, बादलों को गरजते हुए बुलाना से तात्पर्य है क्रांतिकारी स्वर भरना यानी क्रांति लाना। कविता के माध्यम से कवि क्रांति की आवश्यकता को चिन्हित करते हैं। बादल क्रांति के प्रतीक हैं और ये क्रांति रूपी बादल पीड़ित प्यासे यानी जो आलसी लोग हैं, प्यासे लोग हैं, जन की आकांक्षाओं को पूरी करेगा। दूसरी तरफ वही बादल नई कल्पना और नए अंकुर भी उगाएगा। तीसरा प्रश्न जो है वो आपके सिलेबस में नहीं है, आपकी कविता। चौथा वाला है, संगतकार की हिचकती आवाज़ उसकी विफलता क्यों नहीं है? यानी संगतकार में जो है वो हिच थोड़ी बहुत आवाज़ कम होती है, हिचकती आवाज़ होती है, वो उसकी विफलता नहीं, वो उसकी सफलता है। क्योंकि संगतकार जो होते हैं वो आ, हमारे जो मुख्य गायक होते हैं उससे कम की आवाज़ में ही बालते हैं, उनकी आवाज़ में हिचका हिचकिचाहट होती है। तो आप इसका आंसर करेंगे, यद्यपि संगतकार की आवाज़ कमज़ोर और कांपती हुई हो कांपती हुई हुई तो परंतु वह आवाज़ की कमी उसकी विफलता नहीं थी। वह प्यास प्रयास करता है कि गायक के रूप से उसकी आवाज़ मुख्य गायक से अधिक महत्वपूर्ण ना हो जाए, यानी वो ज़्यादा अच्छा ना गा जाए मुख्य गायक से, वरना मुख्य गायक की कोई दर्जा नहीं करेगा। इसलिए उसकी विफलता नहीं, मनुष्यता का सूचक है। वह दूसरों को आगे बढ़ाता है और स्वयं को पीछे रखता है। नेक्स्ट ये जो इलेवेंथ क्वेश्चन है, इसमें ऊपर वाला आपके सिलेबस में नहीं है, बट हम नीचे वाला कर लेते हैं। मैं क्यों लिखता हूँ पाठ के आधार पर बताइए कि विज्ञान के दुरुपयोग से किन मानवीय मूल्यों की क्षति होती है, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो आप लिखेंगे, मैं क्यों लिखता हूँ लेखक के अनुसार आज विज्ञान का दुरुपयोग कई तरह से हो रहा है। देश विदेश विकास के लिए जीवाश्म ईंधनों का बढ़ चढ़ कर उपयोग कर रहे हैं, जिससे हमारा पर्यावरण धीरे धीरे विनाश की ओर बढ़ रहा है। कई देश एक से बढ़कर एक जैविक हथियार तैयार करते हैं। जैसे हम पॉइंट्स में लिख सकते हैं, हिरोशिमा में हुए विस्फोट के हमले के कारण मानवता की क्षति हुई, यानी हिरोशिमा में आपको पता है एटॉमिक बॉम्ब गिरा दिया था, जिससे आज भी वहाँ के लोग जो है ना विकलांग पैदा होते हैं। ये सब आप लिख सकते हैं। दूसरा, विज्ञान ने यात्रा को सुगम बनाने के लिए हवाई जहाज, गाड़ियों आदि का निर्माण किया, इसकी वजह से जिससे हमारा प्रदूषण, पर्यावरण जो है प्रदूषित हो रहा है।
तीसरा हम लिख सकते हैं, चिकित्सा के क्षेत्र में अल्ट्रासाउंड का दुरुपयोग किया जा रहा है। लोग घर में पले रहे शिशु के लिंग की जांच करते हैं, यानी वो देखते हैं कि बच्चा जो है लड़का है या लड़की, एंड अगर लड़की होती है तो उसे गर्भ में ही यानी पेट में ही उसकी हत्या कर देते हैं। तो ये भी विज्ञान का बढ़ा है, पर हमारी सोच जो है वो घटिया हो गई, उससे हमारा नुकसान हो रहा है। विज्ञान का दुरुपयोग रोकने के लिए सबसे पहले हमें अपने आप से शुरुआत करनी होगी। मैं ये कोशिश करूँगा कि मेरे कारण पर्यावरण को कम से कम नुकसान पहुँचे। उसके बाद मैं अपने समाज में विज्ञान के दुरुपयोग के बारे में जागरूकता फैलाऊंगा। पर्यावरण साफ होगा तभी हमारा जीवन सफल होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे आपको इस काव्यांश को पढ़ के उत्तर देने हैं। तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज़ में राग जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढास बढ़ाता कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर, कभी कभी यूं ही दे देता है उसका साथ। तो ये कौन सी कविता है? संगतकार कविता है। पहला प्रश्न है, बैठने लगता है उसका गला का क्या आशय है? गायक जब अपने स्वर को ऊपर ले जाते हैं यानी बहुत तेज़ गाने लगते हैं तथा गला साथ नहीं देता, आवाज़ भर्राने लगती है, जिसके कारण गायक का गला बैठ जाता है, उसे ही हम बैठने लगा उसका गला कहते हैं। दूसरा प्रश्न है, मुख्य गायक को ढाढ़स कौन बताता है और क्यों? तो मुख्य गायक को ढांड जब गला बैठने लगता है तो संगतकार उसे ढांढस बढ़ाता है, यानी इंसानियत के कारण मुख्य गायक का साथ देता है। तीसरा है, तार सप्तक क्या है? तो संगीत के सात स्वर होते हैं, उसमें आवाज़ को ऊंचा एवं नीचा करके गाया जाता है। आवाज़ के आधार पर स्वरों को तार तीन सप्तकों में बांटा गया है, मंद सप्तक, मध्य सप्तक और तार सप्तक। तो I hope आप तार सप्तक का मतलब समझ गए होंगे। पहला प्रश्न आपकी में नहीं है, दूसरा प्रश्न भी नहीं है, तीसरा प्रश्न भी आपके में नहीं है। चौथा प्रश्न है, धनुष को तोड़ने वाला कोई तुम्हारा दास होगा के आधार पर राम के स्वभाव पर आप टिप्पणी कीजिए। तो आप लिखिए, धनुष को तोड़ने वाला कोई तुम्हारा दास होगा के आधार पर राम की स्वभावगत विशेषताएं निम्नलिखित है। राम अत्यंत ही विनम्र स्वभाव के और निडर हैं, वह निडर हैं, साहसी हैं। आगे आप लिखेंगे, धैर्यवान तथा मृदुभाषी थे, वह बड़ों की आज्ञा का पालन करने वाले थे, उन्हें लक्ष्मण की भांति क्रोध नहीं आया था और वो हम कह सकते हैं उग्र स्वभाव के भी नहीं थे। नेक्स्ट देखते हैं, काव्यांश यानी जो आपका राम लक्ष्मण परशुराम संवाद है उसके आधार पर आपको बताना है परशुराम के स्वभाव की दो विशेषताएं और सुधारण तरह आपको उदाहरण भी बताना है इसके। तो करते हैं इसका आंसर। तो हम परशुराम की दो विशेषताएं बता सकते हैं। मुनिराज परशुराम स्वभाव से अत्यंत क्रोधी थे और हम उदाहरण कैसे लेंगे, बालक बोली बधो नहीं तो ही केवल मुनिजन जना ही मोही। अगर आपका ऐसा क्वेश्चन आया तो आपको पूरा मतलब पोएम दे रखी होगी राम लक्ष्मण परशुराम संवाद की। और हम कह सकते हैं वो परशुराम जी हैं, बाल ब्रह्मचारी और क्षत्रियों के प्रबल विरोधी हैं। और आप उदाहरण में ये वाली लाइन लिख सकते हैं, बाल ब्रह्मचारी अति को ही विश्वदन क्षत्रिय कुल द्रोही। नेक्स्ट है जो क्वेश्चन, थर्टीन है, आप चैन की नींद सो सकें इसलिए तो हम यहाँ पहरा दे रहे हैं। एक फौजी के इस कथन पर जीवन मूल्य की दृष्टि से कीजिए। तो ये कौन सा चैप्टर आपका? साना साना हाथ जोड़ी से आपको लिखेंगे। आप चैन की नींद सो सकें इसलिए हम यहाँ पहरा दे रहे हैं। देश की सीमा पर बड़े जो फौजी होते हैं कड़कड़ाती ठंड में जब वहाँ पे तापमान माइनस फिफ्टीन डिग्री भी सेल्सियस पर हो जाता है, पौष और माघ के महीने में पेट्रोल को छोड़कर सब कुछ जम जाता है। उस समय भी ये फौजी जी जान से देश की रक्षा में लगे रहते हैं। वहाँ का मौसम, परिस्थितियाँ विषम होती है। हमें देश की सीमाओं का रक्षा करने वाले सैनिकों के प्रति कृतज्ञ होना चाहिए, यानी उनका पूजा करनी चाहिए, क्योंकि वह ऐसी उक्त परिस्थितियों में रहते जिससे हम अपने घरों में चैन की नींद सो सकें तथा देश की एकता एवं शांति को भंग ना कर सकें। अगर ये लोग ना हो ना हो तो हमारे जो अपराधिक तत्वों को बढ़ावा मिल जाएगा, जिसके परिणाम स्वरूप हमारा प्रत्येक क्षण भयमुक्त रहेगा कि कोई आ ना जाए, हमें मार ना दे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे कुछ और क्वेश्चंस हैं तो हम इन्हें भी कर लेते हैं। बालगोबिन भगत के बेटे की मृत्यु पर रोती हुई पतोहू से उत्सव मनाने को क्यों कह रहे थे, इस संदर्भ में उनका दर्शन किससे प्रभावित था, आप लिखेंगे। जो भगत जी हैं अपनी रोती हुई पतोहू यानी अपनी बहू को उत्सव मनाने के लिए आज इसलिए कह रहे थे क्योंकि उनका मानना था कि आज आत्मा जो है परमात्मा से जा मिली है। इस संबंध में उनका दर्शन कबीर से प्रभावित था। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन देखते हैं हम। नवाब के थककर लेट जाने का कारण लेखक ने क्या बताया, तो आप इसका आंसर करेंगे यहाँ से। नवाब के थककर लेट जाने का कारण नवाब साहब का खीरे को धोना, काटना, सूंघना व पेट भर गया इस नाटक का कारण बताया। यानी वो इतना धोते हैं, फिर काटते हैं, सूंघते हैं और पेट भर जाने का नाटक करते हैं, इस कारण वो थककर लेट जाने का कारण बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो थर्ड क्वेश्चन है वो आपके सिलेबस में नहीं है। चौथा है, मूर्ति के असली चश्मे के विषय में हालदार साहब की जिज्ञासा का पान वाले ने क्या कहकर समाधान किया, उस समाधान से चश्मा वाले के प्रति हालदार साहब की आगे देखें कैसी विचारधारा बनी और उन्होंने आज के लोगों तथा कौम के प्रति क्या चिंता प्रकट करी। तो आप इसका आंसर करेंगे। आ, हाँ, यहाँ से मूर्ति के असली चश्मे के विषय में हालदार साहब की जिज्ञासा ने पा जिज्ञासा का पान वाले ने ये कहकर समाधान किया कि मास्टर मूर्ति पर चश्मा लगाना भूल गया था। उस समाधान से हालदार साहब की विचारधारा बनी कि देशभक्ति की सच्ची भावना आज भी जीवित है, परंतु उन्हें यही चिंता थी कि वर्तमान पीढ़ी की घटती देशभक्ति और बढ़ते स्वार्थ के प्रति देश के भविष्य का क्या होगा। आखिरी प्रश्न है यहाँ पे, बालगोबिन भगत ने अपने पुत्र की मृत्यु के बाद पतोहू के साथ कैसा व्यवहार किया, उनके इस व्यवहार को आप कहाँ तक उचित मानते हैं। तो हम लिखेंगे, भगत ने अपने पुत्र की मृत्यु के बाद पतोहू यानी बहू के साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया। उन्होंने उसके भाई को सौंप दिया व पुनः उसका विवाह करने का आदेश दिया। वह उसके मना करने पर घर छोड़कर जाने की दलील दे डाली। उनके इस व्यवहार को हम पूर्ण रूप से उचित मानते हैं, क्योंकि पति की मृत्यु के बाद पुनः विवाह न करना व ऐसी ज़िंदगी जीते रहना उचित नहीं है।
नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे कुछ प्रश्न है फसल पोएम से। पहले यहाँ पे पोएम दे रखी है। फसल क्या है? और तो वह कुछ नहीं, नदियों के पानी का जादू है वह, हाथों के स्पर्श की महिमा है, भूरी काली संदली मिट्टी का गुणधर्म है, रूपांतर है सूरज की किरणों का, सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकनता। आगे हम प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, फसल नदियों के पानी का जादू किस तरह है, बताइए। तो फसल नदियों का पानी का जादू इसलिए क्योंकि इसी से सिंचित होकर फसल के रूप में परिणत होकर हमारे सामने आती है। दूसरा प्रश्न है, फसल किसका गुणधर्म होता है और किस तरह? तो फसल मिट्टी का गुणधर्म होता है क्योंकि जैसी मिट्टी होती है वैसी ही फसल भी होती है। तीसरा है, हवा फसल पर अपना प्रभाव किस रूप से डालती है? तो हवा फसल को ऑक्सीजन देकर उसे बढ़ने में सहयोग देती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो हमें दे रखा है, पहला प्रश्न जो है आपके सिलेबस में नहीं है। दूसरा प्रश्न आपको दे रखा है, कवि ने जो सुख का स्वप्न देखा था उसे कविता में किस रूप में अभिव्यक्त किया है, आपको लिखना है। तो आप यहाँ से लिखेंगे, कवि जयशंकर ने जो सुख का स्वप्न देखा था उसने अपनी प्रियतमा के विषय में वर्णन करते हुए व्यक्त किया है। कवि ने एक स्वप्न देखा था कि थी प्रियतमा के साथ सुखद पल बिता रहा है, यानी अपनी प्रेमिका के साथ अच्छा पल वो बिता रहा है। उसकी ये प्रियतमा जो सुंदरता की अप्रतिम मूर्ति थी वह उसके स्वप्न में नित्य आती थी। कवि उसके साथ प्रेमालाप करके स्वप्न देखता था और उसका वह स्वप्न अलौकिक आनंद प्रदान करता था। कवि के दुर्भाग्यवश ये स्वप्न केवल स्वप्न ही रह गया और केवल उस मधुर स्वप्न की स्मृतियाँ उसके मन में शेष रह गई। दूसरा प्रश्न हमें दे रखा है, तीसरा सॉरी, कवि को बच्चे की मुस्कान किस विश्वसता में और अधिक शोभाशाली लग उठती, यह तंत्र मुस्कान पाठ के आधार पर बताइए। तो आप यहाँ से करेंगे आंसर। कवि को बच्चे की जो मुस्कान थी उसके दांत निकलने के बाद अधिक शोभाशाली लग उठती है, क्योंकि जब वह हंसता है तो उसकी झोपड़ी में घूमता है, एक टक निहारता है तो कवि उस पर मंत्रमुग्ध हो जाता है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है, कहीं सांस लेते हो घर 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 भर देते हो, पंक्ति में किसकी विशेषता व्यंजित हुई है बताइए कि वह उसकी कौन सी, यहाँ आगे क्वेश्चन आपको दे रखा है, खूबी है और किस जिससे घर घर भर जाता है, अट नहीं रही कविता के आधार पर लिखिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरदास की काव्य भाषा की दो प्रमुख विशेषताएं भी लिखिए। तो हम यहाँ से आंसर करेंगे। इन पंक्तियों में फूलों की विशेषता व्यंजित हुई है। जब फाल्गुन मास में चारों ओर फूल खिल जाते हैं उनकी सुगंध से घर भर जाता है। और सूरदास की काव्य भाषा की तो आपको दो प्रमुख विशेषता बतानी थी, वो ब्रिज भाषा में गोपियों का सम संबंध, कृष्ण के प्रति अनंत भक्ति ये दिखाते हैं और अलंकारों व्यंग्यों के माध्यम से पदों में रोचकता डालते हैं। सूरदास किसके हैं? पद, जो आपका सूरदास के पद वाला चैप्टर है जिसमें गोपियों और उद्धव वाली पोएम है, वही वाला चैप्टर से आपकी विशेषताएं पूछी जा सकती है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका ये क्वेश्चन ज़रूर आता है। छाती पर बढ़कर बाप की मूछें उखाड़ता हुआ छोटा बच्चा बुरा क्यों नहीं लगता? माता का आंचल पाठ के आधार पर इस तथ्य का विश्लेषण करते हुए बताइए कि पिता बच्चों का लालन पालन कैसे करते हैं। तो आप लिखेंगे, बच्चों के लालन पालन में जितना हाथ माता का होता है ना, उतना ही हाथ पिता का भी होता है। इस पाठ में पिता भोलानाथ को शिक्षा देते हैं, उसके साथ खेलते हैं, क्योंकि ये संबंध पुत्र के व्यक्तित्व के विकास में सहायक है। यानी अगर आपके पापा आपके साथ खेलते हैं ना, तो आपका आ, मतलब आपकी ग्रोथ और अच्छी होती है, यानी आपको प्यार मिलता है ना, तो जब प्यार मिलेगा ना तो आपकी खुशी भी होती है बहुत। प्रस्तुत वाक्य में जहाँ भोलानाथ पिता की छाती पर बैठकर मुंह मूछें उखाड़ते हैं, वहीं पिता उसे चूमकर ये रोने का बहाना बनाकर यानी एक्टिंग करते हैं, हटाने की कोशिश करते हैं। जस्ट लाइक आपके पापा भी करते होंगे, नहीं नहीं बेटा ऐसे नहीं करो, ऐसे करते हैं ना। परंतु पिता का वात्सल्य उसे गुस्सा नहीं होने देता। इसलिए पिता और पुत्र के बीच में अगर इसकी जगह अगर वो मूछें खींचता और उसके पापा उसे चांटा मार देते तो वो अपने पापा से ही नफरत करने लगता। इसलिए पिता और पुत्र के बीच का जो लगाव है वो सकारात्मक गुणों को विकसित करता है। तो यहाँ पे मैंने आपको अभी तक जितने भी वीडियोस डाली है सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा दिए हैं। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। Thanks for watching, bye bye guys. स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ के बच्चों के लिए जो हिंदी का आपका आने वाला एग्ज़ाम है, प्री बोर्ड का एग्ज़ाम, उसके लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके बोर्ड एग्ज़ाम के लिए भी बहुत हेल्पफुल रहेंगे। ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपने बहुत देखे होंगे, बट एग्जैक्ट आंसर आपको कहीं नहीं मिलता। एग्जैक्ट आंसर हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जो कि आप क्वेश्चंस को पढ़िएगा, मैं भी पढ़ूंगी, एंड आप उसे वीडियो को स्टॉप करके साथ साथ आंसर लिखिएगा एंड अपने आंसर इस आंसर के साथ मैच करिएगा कि आपको कितना आता है, आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन है, पाठ के आधार पर मन्नू भंडारी की माँ के स्वभाव की विशेषता लिखनी है। पहला क्वेश्चन मिल गया हमें, तो आप लिखेंगे लेखिका मन्नू भंडारी की माँ का स्वभाव पिता से एकदम विपरीत था। वो आ, पिता जो थे शक्की थे, पर माँ एकदम दयालु थी। वह धैर्यवान थी, यानी बहुत ज़्यादा पेशेंस था उनमें। सहन शक्ति यानी बहुत ज़्यादा सह लेती थी, सहन शक्ति से युक्त महिला थी, जो कि मतलब मन्नू भंडारी की कभी प्रेरणा नहीं बन पाई। वह पिता की हर फरमाइश को अपना कर्तव्य समझती थी और बच्चों की हर उचित यानी सही और गलत मांगों को पूरा करना ही उनका फ़र्ज़ समझती थी। वो पढ़ी लिखी नहीं थी, उनका अशिक्षित थी। माँ का त्याग, असहाय मजबूरी से लिपटी हुई थी और पिता की हर जाति को प्राप्य, यानी पिता मतलब अगर उन्हें मारते भी थे ना तो वो अपना कर्म समझ के कि ये तो मेरे कर्म में लिखा है, ये मानकर स्वीकार कर लेती थी। नेक्स्ट, नेताजी का चश्मा पाठ का संदेश क्या देता है? पाठ का संदेश क्या है आप लिखना है।
तो पाठ का संदेश आपको लिखना है, आप लिखेंगे नेताजी का चश्मा पाठ में देशभक्ति की भावना भावुक और सामान्य रूप में दिखाई देती है। कैप्टन चश्मे वाले की मूर्ति पर चश्मा लगाना, उसकी मृत्यु के बाद बच्चों द्वारा हाथ से बनाया सरकंडे का चश्मा लगाना हमें ये संदेश देता है कि हर व्यक्ति को अपने देश के लिए सम, अपने समाज सामर्थ्य के अनुसार व समर्पण की भावना के साथ योगदान देना चाहिए। छोटे छोटे कार्य द्वारा देशभक्ति का परिचय देना चाहिए, साथ ही देश के प्रति अपना उत्तरदायित्व भी समझना चाहिए। वर्तमान समय में ऐसी भावना का होना अत्यंत आवश्यक है। तीसरा प्रश्न है, लेखिका, ये वाला आपका नहीं आ रहा है, लेखिका ने बिस्मिल्लाह खान को वास्तविक अर्थों में सच्चा इंसान क्यों माना है? तो लेखक ने बिस्मिल्लाह खान को ही सच्चा व्यक्ति क्यों माना है या इंसान क्यों माना है? क्योंकि वो दोनों कौमों का बहुत अच्छी शिद्दत से ही वो मानते थे। तो आप इसे लिख सकते हैं पॉइंट को। तो आप लिखेंगे बिस्मिल्लाह खान का जीवन सादगी और उच्च विचारों से परिपूर्ण था। एक तरफ वह सच्चे मुसलमान की तरह पाँचों वक्त की नमाज अदा करते थे, दूसरी तरफ काशी की परंपरा को निभाते हुए बालाजी के मंदिर, बालाजी यानी हनुमान जी के मंदिर में भी वो शहनाई करते थे। अब आप सोचेंगे एक मुसलमान होते हुए वो मंदिर में वादन करते थे, तो यस, यही उनके सच्चे जीवन की सादगी का उदाहरण है। गंगा को गंगा मैया कहकर पुकारते थे। अथक परिश्रम करते हुए सम्मानित होकर भी उन्हें घमंड नहीं था। सभा की भावना का सम्मान करना, प्रेम, परोपकार आदि गुणों से सराबोर होकर सादा व सरल जीवन जीते थे। हिंदू मुस्लिम की एकता का प्रतीक बनकर खुदा से सब आ, खुदा से बस सच्चा सुर मांगते थे। इन्हीं कारणों से कहा जाता है कि वास्तविक अर्थों में वह सच्चे इंसान थे। नेक्स्ट हम क्वेश्चन एक देखेंगे जो कि मैंने स्किप कर दिया गलती से। लखनवी अंदाज के पात्र नवाब साहब के व्यवहार पर अपना विचार लिखिए। तो मैंने आपको उसमें भी बताया था लास्ट मिनट टिप्स में कि आपको किसी भी कैरेक्टर की व्यक्तित्व की चित्रण आ सकता है, तो हर एक कैरेक्टर को आपको अच्छे से स्टडी करना है कि उसका व्यक्तित्व कैसा था। नवाब साहब कैसे थे? नवाब साहब अपना नवाबी ज़्यादा दिखाते थे और वो दिखावे की प्रवृत्ति रखते थे, तो ये सब हम लिख सकते हैं उनके कैरेक्टर में। तो नवाब साहब के व्यवहार में तहजीब, नज़ाकत और दिखावेपन की प्रवृत्ति झलकती है। वह सामंती समाज के प्रतीक थे तथा उनमें नवाबी अकड़ भरी हुई थी। वह स्वयं को दूसरों से अधिक शिष्ट व शालीन दिखाना चाहते थे। खीरे की गंध को ग्रहण कर स्वाद का आनंद लेकर बाहर फेंक देना हास्यास्पद लगता है, यानी बहुत बुरा लगता है। वह अपनी खानदानी नवाबी और दिखावटी जीवन शैली द्वारा स्वयं को गर्वित महसूस करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आप यहाँ से करेंगे। आ, ये वाला प्रश्न आपके में नहीं है, ये भी नहीं है, एंड ये थर्ड है आपका, छू गया तुमसे कि झड़ने लगे शेफालिका के फूल। उक्त पंक्ति का आशय नागार्जुन की कविता के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए। तो आप लिखेंगे, जो कविता हमें दिया गया है उक्त कवि में पंक्ति में कवि नागार्जुन ने ये भाव दर्शाया है कि शिशु का जो प्रेम है, प्रेम रूपी स्पर्श, यानी जो प्रेम से छूता है ना, तो इतना कोमल और हृदय स्पर्शी होता है कि बांस और बबूल जैसे कठोर और कांटेदार पेड़ों से भी शेफालिका के फूल बरसने लगते हैं। यानी बांस और बबूल में कभी पेड़ नहीं उग सकते ना, तो उसमें भी ऐसे कोमल कोमल से शेफालिका के फूल जो है बरसने लगे, यानी कठोर व्यक्ति का हृदय भी कोमल हो जाए। नेक्स्ट है, स्मृति को पाथेय बनाने से जयशंकर प्रसाद का क्या आशय है? तो आप यहाँ से लिखेंगे, स्मृति को पाथेय बनाने में कवि का आशय जीवन मार्ग से क्योंकि प्रेरणा है से है। कवि ने जो सुख का स्वप्न देखा था वह उसे कभी प्राप्त नहीं हुआ, इसलिए कवि स्वयं को जीवन यात्रा से थका हुआ मानता है। जिस प्रकार पाथेय यात्री में यात्री को सहारा देता है, आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है, ठीक उसी प्रकार स्वप्न में देखे हुए किंचित सुख की स्मृति भी कवि को जीवन मार्ग में आगे बढ़ने का सहारा देती है। नेक्स्ट है, परशुराम को लक्ष्मण ने वीर योद्धा के क्या लक्षण बताए? यानी परशुराम जी ने लक्ष्मण को क्या क्या वीर योद्धा के लक्षण बताए वो आपको बताना है, क्योंकि लक्ष्मण कह रहे थे ना हम वीर योद्धा हैं, तो क्या क्या लक्षण होते हैं वो बताइए आप ही। तो आप लिखेंगे यहाँ से, लक्ष्मण ने परशुराम को वीर योद्धा की विशेषता बताते हुए कहा कि शूरवीर रण क्षेत्र में शत्रु के समक्ष पराक्रम दिखाते हैं, ना कि वीरता का बखान करते हैं। यानी लक्ष्मण ने कहा परशुराम को कि जो मतलब जो असली वीर होते हैं ना वो बोलते नहीं हैं, वो करके दिखाते हैं। शूरवीर ब्राह्मण, देवता, गाय और हरि हरि भक्त पर भी अपनी वीरता नहीं दिखाते। यानी जो शूरवीर होते हैं वो ब्राह्मण को, देवताओं को, गाय को और जो श्री कृष्ण के भक्त होते हैं, हरि भक्त, यानी उन पर अपनी वीरता नहीं दिखाते। वह बातों की जगह युद्ध में प्रताप दिखाते हैं, यानी वो इतना बोलते नहीं हैं इन्हें, क्योंकि इन्हें मारने पर पाप लगता है और इन्हें मारने पर पाप लगता है, ये वो समझाते हैं। नेक्स्ट है, साना साना हाथ जोड़ी के आधार पर आपको बताना है, पाठ है कि देश की सीमा पर सैनिक किस प्रकार की कठिनाइयों से जूझते हैं, उन उनके प्रति भारतीय युवकों का क्या उत्तरदायित्व होना चाहिए वो आपको लिखना है। और ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो मैं करा रही हूँ वो सभी इंपॉर्टेंट है, बट ये आने के चांसेस बहुत हो जाते हैं, तो आप इन्हें कर लीजिएगा। देश की सीमा पर सैनिक प्रकृति के भयावह प्रकोप का सामना करते हैं जो जन जन सामान्य के लिए कठिन है, यानी जो आम लोगों के लिए बहुत कठिन होता है। वह जाड़ों यानी ठंड में भी अब जब तापमान जो है वो शून्य से कभी कम चला जाता है तब भी सीमा में डटे रहकर देश की रक्षा करते हैं। तपते रेगिस्तान यानी बहुत गर्मी में भी धूल आंधियों से भरे तूफानों में रहकर भी कठिनाइयों से जूझते हैं। कभी कभी भूखे प्यासे रहकर शत्रुओं से सामना करते हैं और आवश्यकता पड़ने पर शहीद भी हो जाते हैं, यानी मर जाते हैं। उनके प्रति भारतीय युवाओं का उत्तरदायित्व ये बनता है कि सभी फौजियों व उनके परिवारजनों का सम्मान करें व आत्मीय संबंध बनाए रखें, सामर्थ्य के अनुसार हर प्रकार से सहायता प्रदान करें, उनके जोश को और आगे बढ़ाएं और उनके परिवारजनों की शिक्षा प्राप्ति में सहायक बने। उनके फ़र्ज़ को ऋण के रूप में स्वीकारते हुए हमेशा उन्हें सम्मान्य दृष्टि से देखें। नेक्स्ट है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching you, bye guys.